नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग करंट अफेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं। और देखिए, करंट अफेयर्स आपके हर एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहता है और अच्छी खासी संख्या में करंट अफेयर्स से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो यानी कि UPSC की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, फिर चाहे आपको बिहार PCS हो, राजस्थान PCS हो, छत्तीसगढ़ PCS हो, या फिर आप देखिए कि आपका मध्य प्रदेश PCS हो, उत्तर प्रदेश PCS हो, इस तरह के तमाम स्टेट अपने यहाँ राज्य PCS का पेपर करवाते हैं सिविल सर्विस की तरह। और आप लोग देखते हैं कि वनडे एग्जाम की तैयारी भी तो आप लोग करते हैं, बहुत सारे करते होंगे लोग स्टेट लेवल की और सेंट्रल लेवल की भी, तो उन सब में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसीलिए तो बोल रहा हूँ कि आप लोग कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए, उसके बाद आपको मालूम चलेगा कि करंट अफेयर्स से कितनी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपकी परीक्षा में। जैसा कि आपको बताया था कि sam samayik ghatna chakra के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और ये पूरा एक साल का करंट अफेयर्स है आपका। और मुझे लगता है कि इस बुक्स का इंतजार आप सभी को बड़े बेसब्री, एक तरह से बे, बेसब्री से रहता है। और आपको मालूम भी होगा कि हर साल हम लोग कवर करते रहते हैं, आप लोगों की मांग भी रहती है कि आपको कुछ फ़ायदा मिल सके अगर जो ये बुक्स नहीं ले पा रहा है, नहीं मंगवा पा रहा है किसी कारण से। और ख़ासकर आप देखिए कि ये आपकी उत्तर प्रदेश में तो आसानी से मिल जाती है, इलाहाबाद के आसपास जो लोग रहते होंगे या इलाहाबाद में रहते हैं, लेकिन बाहरी राज्य वालों को ये बुक नहीं मिल पाती है। लेकिन आप लोग ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं इस बुक्स को। और इसमें जून दो हज़ार इक्कीस से लेकर मई दो हज़ार बाईस तक का करंट अफेयर्स शामिल है आपका, पूरा एक लगभग एक साल का, ठीक है। इसमें लास्ट क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोग राष्ट्रीय परिदृश्य देख चुके थे, विधिक परिदृश्य पर बात कर चुके थे, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य देख चुके थे, आर्थिक परिदृश्य देख चुके थे। अब हमें बात करनी है वैज्ञानिक परिदृश्य के बारे में। और इसमें हम लोग बात करेंगे नव अन्वेषित जो आकाशीय पिंड हुए उन पर बात करेंगे, सौरमंडलीय अन्वेषण पर बात करेंगे, अंतरिक्षयान उपग्रह पर बात करेंगे, खगोलीय दृश्य, तकनीकी आविष्कार, सूचना एवं प्रौद्योगिकी, नैदानिक अनुसंधान और क्लोन एवं जीनोम मानचित्रण, और भी इस तरह से आप देखिए विज्ञान के क्षेत्र में जो घटनाएं घटी हैं दो हज़ार बीस इक्कीस में, इक्कीस बाईस में, तो उन सब पर हम लोग बात कर लेंगे। और इससे पहले इक्कीस बाईस की हम लोग बीस इक्कीस की बात कर चुके थे, तो आप लोग प्लेलिस्ट सूची में जाएंगे तो मुझे लगता है कि सब कुछ मिल जाएगा। और इस साल की जो बुक्स है ना, इसका एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है sam samayik ghatna chakra दो हज़ार बाईस के नाम से, तो वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए अब हम लोग टाइम बर्बाद नहीं करते हैं, क्योंकि टाइमिंग की आपके पास बहुत कमी देखी जाती है।
अद्यतन खगोलीय गतिविधियां देख लीजिए। यान क्रेटर, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के वैज्ञानिकों ने उत्तर पश्चिम चीन हेलो हेलोंगजियांग प्रांत में एक लाख वर्ष के भीतर एक लाख वर्ष के भीतर निर्मित विश्व का सबसे बड़ा क्रेटर खोजा है। और याद रहे कि चीन में खोजा गया है दूसरा संघात क्रेटर है। चीन का पहला संघात क्रेटर झीवियान है और किसी उल्कापिंड के पृथ्वी से टकराने से निर्मित क्रेटर को संघात क्रेटर कहा जाता है। और दक्षिण अफ्रीका के फ्री स्टेट प्रांत में मौजूद लगभग दो सौ वर्ष पुराना क्रे ब्रेडेफोर्ट क्रेटर विश्व का सबसे बड़ा क्रेटर है। भारत में महाराष्ट्र राज्य में बुल बुलडाना में लोनार जो झील है ना, वो भी एक क्रेटर का ही उदाहरण है। फिर आप देखेंगे P S L V C बावन आई ओ एस जीरो चार मिशन चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस को भारत के ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान की चौवनवीं उड़ान सफलतापूर्वक संपन्न हुई है। और P S L V C बावन ने श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार के प्रथम लॉन्च पैड से ये सफलतापूर्वक उड़ान भरी है। इसके बाद आप देखेंगे मुख्य उपग्रह आई ओ एस जीरो और दो लघु उपग्रह को पाँच सौ उनतीस किलोमीटर की ऊंचाई पर सूर्य तुल्यकालिक ध्रुवीय कक्षा में स्थापित किया गया है। और दो हज़ार बाईस में यह इसरो का पहला लॉन्च मिशन है। P S L V C बावन पी एस एल वी के एक्स एल संस्करण की तेईसवीं उड़ान है। कौन से नंबर की? ये तेईसवीं उड़ान है। और आप देखेंगे कि E O S zero four एक भू अवलोकन उपग्रह है और वास्तव में यह एक रडार प्रतिबिंबित उपग्रह है, जिससे आप देखेंगे कृषि हो, वनिकी हो, बागान हो, मिट्टी में नमी, जल विज्ञान, बाढ़ मानचित्रण जैसे अनुप्रयोगों हेतु सभी मौसमी परिस्थितियों में उच्च गुणवत्ता वाली छवियां प्रदान करने हेतु विकसित किया गया है। क्योंकि आप देखें कोई उपग्रह छोड़ा जाता है तो उसका कोई उद्देश्य तो रहता है, समझ रहे हैं आप लोग कुछ काम करते हैं तो उद्देश्य से करते हैं या बिना उद्देश्य के, तो उसी तरह इसका हाल है। और इस उपग्रह का वजन आप देखेंगे एक हज़ार सात सौ दस किलोग्राम है। इस उपग्रह का निर्माण you are Rao उपग्रह केंद्र बेंगलोर ने किया है। किसने? बेंगलुरु ने, ठीक है। और और यह दो हज़ार दो सौ अस्सी वाट ऊर्जा उत्पन्न कर सकता है। इसकी मिशन अवधि दस साल की है। और I N S two D two T D ISRO का एक प्रौद्योगिकी प्रदर्शक उपग्रह है जो भारत भूटान संयुक्त उपग्रह का पूर्ववर्ती है। I N S P I R inspire sat one एक छात्र उपग्रह है। इस उपग्रह को भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान तिरुवनंतपुरम तिरुअनंतपुरम द्वारा कोलोराडो विश्वविद्यालय अमेरिका के सहयोग से विकसित किया गया है। इसमें दो अन्य विश्वविद्यालयों, इसमें नानयांग टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी सिंगापुर और नेशनल सेंट्रल यूनिवर्सिटी ताइवान ने भी इस उपग्रह के निर्माण में सहयोग किया है। इसका उद्देश्य आयन मंडल गतिकी के साथ साथ सूर्य के कोरोना की तापन प्रक्रिया की समझ में सुधार करना है।
फिर आप देखेंगे INSAT four B four B सेवा मुक्त हुआ है। ये चौबीस जनवरी दो हज़ार बाईस को इसरो के संचार उपग्रह इनसैट फोर बी को सेवा मुक्त कर दिया गया है और जीवन काल की समाप्ति के पश्चात इस उपग्रह की मिशन पश्चात निपटान प्रक्रिया संपन्न हुई है। और इस प्रक्रिया को संयुक्त राष्ट्र तथा अंतर एजेंसी अंतरिक्ष मलबा समन्वय समिति द्वारा अनुशंसित अंतरिक्ष मलबा न्यूनीकरण न्यूनीकरण दिशा निर्देशों के अनुपालन में संचालित किया गया है। मिशन पूर्ण करने के बाद निपटान से गुजरने वाला यह भारत का इक्कीसवां जीओ उपग्रह है। और याद रहे कि डी टी एच एवं अन्य संचार सेवाएं प्रदान करने के उद्देश्य से इनसैट फोर बी का प्रक्षेपण बारह मार्च दो हज़ार सात को इसरो द्वारा फ्रेंच गुआना से किया गया था। यह इनसैट फोर श्रृंखला का दूसरा उपग्रह था। यह अपने साथ बारह के you band के साथ बारह सी बैंड के ट्रांसपोंडर भी ले गया था। और आप देखेंगे कि फिर आप जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ये क्यों चर्चा में है, ये आप देखेंगे पच्चीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को नासा के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का प्रक्षेपण फ्रेंच गुआना दक्षिण अमेरिका से यूरोपीय एरियन फाइव रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया है। और James Webb space telescope NASA द्वारा अब तक निर्मित सर्वाधिक शक्तिशाली अंतरिक्ष दूरबीन है। जेम्स वेब अंतरिक्ष दूरबीन को सामान्यतः जी डब्ल्यू एस टी या फिर वेब के नाम से भी जाना जाता है। यह एक विशाल अवरक्त दूरबीन है और पूर्व में इस दूरबीन को नेक्स्ट जनरेशन स्पेस टेलीस्कोप के नाम से जाना जाता है। और सितंबर दो हज़ार दो में इसका पुनर्नामकरण नासा के पूर्व प्रशासक जेम्स ई वेब के नाम पर किया गया है। और जे डब्ल्यू एस टी की प्राथमिक दर्पण का व्यास आप देखेंगे छह दशमलव पाँच मीटर है। कितना? छह पॉइंट पाँच मीटर। और यह अब तक का अंतरिक्ष में प्रक्षेपित सबसे बड़े दर्पण से युक्त दूरबीन है। यह दर्पण यह दर्पण अठारह अलग अलग खंडों से निर्मित है और ये सभी खंड षटकोणीय आकार के हैं। दर्पण के सभी खंडों का निर्माण अत्यधिक हल्की बेरियम धातु से किया गया है। और इस दूरबीन की सबसे बड़ी विशेषता इनकी इसकी एक टेनिस कोर्ट के आकार की सनशील्ड है और यह बाह्य स्रोतों सूर्य आदि से आने वाले प्रकाश एवं ऊष्मा से दूरबीन की रक्षा करता है, उसे ठंडा रखने में मदद भी करती है। J W S T NASA यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी तथा कनाडाई कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी का एक साझा मिशन है। नासा का गो गोडार्ड स्पेस फ्लाइट में सेंटर इसके विकास के प्रबंधन हेतु उत्तरदायी भी है। और जे डब्ल्यू एस टी अगले दशक की एक प्रमुख वेधशाला है जो ब्रह्मांड के इतिहास के प्रत्येक चरण का अध्ययन करेगी। बिग बैंग के पश्चात प्रथम प्रदीप्त चमक से लेकर सौर प्रणालियों के क्रमिक विकास तक अध्ययन अध्ययन इस दूरबीन के जरिए किया जाएगा। अवरक्त तरंग दैर्ध्य में ब्रह्मांड के अवलोकन के माध्यम से ऐसी घटनाएं पिंडों को देखा जा सकेगा जो अभी तक किसी भी अन्य दूरबीन के माध्यम से संभव नहीं हो सका। जे डब्ल्यू एस टी को प्रायः हबल दूरबीन का स्थापन कहा जाता है, लेकिन यह वास्तव में उसका उत्तरवर्ती है। जे डब्ल्यू एस टी मुख्यतः अवरक्त प्रकाश में ब्रह्मांड का अवलोकन करेगा, जबकि हबल प्रमुख रूप से ऑप्टिकल एवं पराबैंगनी तरंग दैर्ध्य पर आधारित है।
किस पर? तरंग दैर्ध्य पर आधारित है। और जे डब्ल्यू एस टी के दर्पण का व्यास आप देखेंगे छह दशमलव पाँच मीटर है, जबकि हबल के दर्पण का व्यास व्यास दो पॉइंट चार यानी कि दो दशमलव चार मीटर है। और जे डब्ल्यू एस टी का दर्पण हबल से दो दशमलव सात गुना अधिक बड़ा है। फिर आप देखें cryogenic rocket engine Dhawan first, इसमें क्या कहा जा रहा है? इसमें कहा जा रहा है कि पच्चीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को धमन एक नामक रॉकेट इंजन सफल परीक्षण किया गया है। यह परीक्षण हैदराबाद स्थित निजी क्षेत्र की भारतीय एरोस्पेस निर्माता एवं वाणिज्य प्रक्षेपण सेवा प्रदाता स्टार्टअप्स स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा किया गया है। यह परीक्षण नागपुर स्थित सोलर इंडस्ट्रीज इंडिया लिमिटेड के परीक्षण केंद्र में किया गया है। धवन एक भारत की प्रथम निजी रूप से विकसित पूर्ण क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन है। इस इंजन का नामकरण प्रख्यात भारतीय रॉकेट वैज्ञानिक डॉक्टर सतीश धवन के सम्मान में किया गया है। और धवन एक को सुपर एलॉय के साथ थ्री डी पेंटिंग प्रौद्योगिकी का उपयोग करके विकसित किया गया है। यह इंजन दो उच्च प्रदर्शन वाले रॉकेट प्रवर्धकों, तरलीकृत प्राकृतिक गैस तथा तरल ऑक्सीजन से संचालित होता है। एल एन जी नब्बे परसेंट से अधिक मीथेन शामिल, जो को भविष्य के रॉकेट ईंधन की संज्ञा भी दी गई है। और इस इंजन को स्काई रूट द्वारा विकसित कक्षीय प्रक्षेपण यान विक्रम टू के ऊपरी चरण में लगाया जाएगा। फिर आप देखेंगे भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ। ये क्या कह रहा है? ये भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ किया है। यह अंतरिक्ष तथा उपग्रह कंपनियों का एक अग्रणी उद्योग संघ है और भारतीय अंतरिक्ष संघ की टैगलाइन भूमंडल से ब्रह्मांड तक है। और सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र हेतु भी भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र के द्वार खोलने के उद्देश्य से भारतीय अंतरिक्ष संघ नामक एक नई संस्था की परिकल्पना की गई है। और I S P A में अंतरिक्ष एवं उपग्रह प्रौद्योगिकियों में उन्नत क्षमताओं से लैस अग्रणी घरेलू एवं वैश्विक कंपनियों का प्रतिनिधित्व होगा। और I S P A के संस्थापक सदस्यों में Larsen and Toubro, Nelco, Tata समूह, वन वेब, भारतीय Airtel, map my India, Walchandnagar industries और अनंत टेक्नोलॉजी लिमिटेड भी शामिल हैं। I S P A का उद्देश्य भारत के अंतरिक्ष उद्योग के विकास को गति प्रदान करना है और इस क्षेत्र में देश को एक अग्रणी प्रतिभागी बनाना है। फिर आप देखेंगे हैंसन क्रेटर, बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित एक क्रेटर का नामकरण हैसन क्रेटर किया है। क्या? हैस हैंसन क्रेटर किया है। और यह नाम उन्नीस सौ नौ में पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाले अमेरिकी आश्रित व्यक्ति doctor Matthew Matthew Alexander Hansen के नाम पर रखा गया है। और याद रहे कि हैसन उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाले पहले व्यक्तियों में से एक हैं। और हैसन ने कई आर्कटिक अभियानों का नेतृत्व किया है और वर्ष उन्नीस सौ पैंतालीस में उन्हें आर्कटिक अन्वेषण हेतु अमेरिकी नौसेना द्वारा एक मेडल से सम्मानित किया गया। और उन्नीस सौ छियानवे में अमेरिकी नौसेना में तैनात एक पोत को U S N S Hansen नाम दिया गया था।
फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे कि G S L V F ten E O S zero three mission असफल हुआ है, फेल हो गया है। बारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार से ही हरिकोटा से प्रक्षेपित G S L V F ten E O S zero three mission असफल फेल हो गया है। और त्रिचरणीय G S L V F ten के प्रक्षेपण के उपरांत उसके प्रथम और द्वितीय चरणों का प्रदर्शन सामान्य रहा है, परंतु तकनीकी अवरोध के कारण तृतीय क्रायोजेनिक चरण में प्रज्वलन नहीं हुआ है। और याद रहे, इस मिशन के तहत G S L V F ten के माध्यम से भू अवलोकन उपग्रह E O S zero three को भू तुल्यकालिक अंतरण कक्षा में प्रक्षेपित किया जाना था। और यह उपग्रह चिन्हित किए गए किसी बड़े क्षेत्र की वास्तविक समय की छवियां लगाकर अंतराल पर उपलब्ध कराने हेतु प्रक्षेपित किया जाना था। और E O S zero three प्राकृतिक आपदाओं के साथ साथ जल निकायों, फसलों, वनावरण परिवर्तनों तथा इत्यादि की निगरानी में सक्षम उपग्रह था। और इस उपग्रह की मिशन कालावधि दस वर्ष निर्धारित की गई थी। कितने? दस साल। अब बात करते हैं अद्यतन तकनीकी एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित क्या हाल है इसके। तो आप देखेंगे सबसे पहले सेमीकॉन इंडिया सम्मेलन दो हज़ार बाईस उनतीस अप्रैल से एक मई दो हज़ार बाईस तक आयोजित हुए तीन दिवसीय वैश्विक सेमीकंडक्टर कंडक्टर सम्मेलन सेमीकॉन इंडिया सम्मेलन दो हज़ार बाईस का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा किया गया है। इस सम्मेलन का उद्देश्य मौजूदा सेमीकंडक्टर क्षमताओं को प्रदर्शन करने हेतु करने नवाचार को आदर्श बनाने और वैश्विक सर्वोत्तम प्रथाओं पर चर्चा करने हेतु प्रमुख हितधारकों के साथ लाने के लिए आयोजित किया गया। इस सम्मेलन का विषय या थीम कह सकते हैं आप लोग, भारत के सेमीकंडक्टर पर पारिस्थितिकी तंत्र की गति में वृद्धि करना इस बार की थीम इसकी रही है। और सम्मेलन का आयोजन इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा बेंगलोर में की गई है। फिर आप देखेंगे कि भारत की पहली स्टील स्लैग रोड, ये हाल ही में भारत की पहली स्टील स्लैग रोड हजीरा औद्योगिक क्षेत्र सूरत गुजरात में बनाई गई है। यह लगभग एक किलोमीटर व छह लेन वाली एक प्रायोगिक पायलट परियोजना है। इसमें सौ प्रतिशत प्रसंस्कृत इस्पात अवशिष्ट का उपयोग किया गया है। इसके साथ ही निर्माण में लगभग एक लाख टन प्रसंस्कृत स्टील स्लैग का भी प्रयोग किया गया है। और याद रहे, इस सड़क की मोटाई परंपरागत जो सड़कें डलती हैं ना उससे तीस परसेंट कम है। यह परियोजना भारत सरकार के पहले वेस्ट टू वेल्थ और स्वच्छ भारत अभियान का हिस्सा है। इसका निर्माण Arcelor Mittal Nippon Steel India ने C S I R India वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान अनुसंधान परिषद और केंद्रीय सड़क अनुसंधान संगठन एवं नीति आयोग के साथ मिलकर किया गया है। और फिर आप देखेंगे सुपर कंप्यूटर परम प्रवेगा, फरवरी दो हज़ार बीस बाईस में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु ने में परम प्रवेगा नामक सुपर कंप्यूटर को स्थापित किया है। यह भारत के सबसे शक्तिशाली कंप्यू सुपर कंप्यूटरों में से एक है। यह किसी भारतीय अकादमी संस्थान में एन एस एम के तहत स्थापित करने वाला सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर है। याद रहे कि सुपर कंप्यूटर को नेशनल सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत स्थापित किया गया है और इस कंप्यूटर की कुल सुपर कंप्यूटिंग क्षमता तीन दशमलव तीन पेटा पेटा फ्लॉप्स है। इस सुपर कंप्यूटर को पेगत संगणन विकास केंद्र ने डिजाइन किया है और इसमें सी पी यू नोड्स हेतु Intel Xeon Cascade Lake processor और जी पी यू नोड्स में N V I D I A Tesla V hundred card का प्रयोग किया गया है इसमें। और परम गंगा सुपर कंप्यूटर सात मार्च दो हज़ार बाईस को परम गंगा नामक सुपर कंप्यूटर I I T Roorkee में स्थापित किया गया है। यह एक पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर है। इसकी सुपर कंप्यूटर क्षमता एक दशमलव छियासठ पेटा फ्लॉप है। इस सुपर कंप्यूटर को राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन के अंतर्गत स्थापित किया गया है। इस सुपर कंप्यूटर की उपलब्धता से आई I T Roorkee और आसपास के अकादमिक संस्थाओं की प्रयोक्ताओं प्रयोक्ता समुदाय को कंप्यूटर कंप्यूटेशनल शक्ति प्राप्त होती है और साथ ही विज्ञान अभियांत्रिकी के बहुविषयी क्षेत्र में अनुसंधान एवं विकास गतिविधि में तेज भी तेजी आएगी। क्या आएगी? तेजी आएगी। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। फिर आप देखेंगे आगे क्या है, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन प्रमुख सुपर कंप्यूटर, ये सुपर कंप्यूटर संबंधित संस्थान हो गए। परम सेवाएं I I T B H U, Param Shakti I I T Kharagpur, Param Brahma I I S C Pune, Param Yukti J N C A S R Jawaharlal Nehru उन्नत विज्ञान अनुसंधान केंद्र बेंगलोर, परम संगणक A I I T Kanpur, Param Siddhi C D A C Pune. कहाँ? C D A C Pune की बात हो रही है, तो ये भी याद रख सकते हैं आप लोग, याद ही रखना है और क्या करोगे। फिर आप देखेंगे भारत का पहला कोयला से मेथेनॉल संयंत्र। ये भारत में ने अधिक राख वाले भारतीय कोयले को मेथेनॉल में बदलने की स्वदेशी तकनीक विकसित की है और इसे हेतु पहला प्रायोगिक संयंत्र हैदराबाद में स्थापित किया गया है। और याद रहे कि अधिकतर देशों में कोयले से मेथेनॉल उत्पादन संयंत्र निम्न राख वाले कोयले के साथ संचालित होते हैं। भारतीय कोयला उच्च राख को युक्त के संदर्भ में उच्च राख की मात्रा को पिघलाने हेतु आवश्यक ऊष्मा का प्रबंधन एक चुनौती की तरह है। इस चुनौती को दूर करने के उद्देश्य से भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने द्रवीकृत सहायिका गैसीकरण प्रौद्योगिकी का विकास किया है। नई नई खोजें होती रहती हैं। पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को कोयला से मेथेनॉल प्रायोगिक संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। यह देश का पहला स्वदेशी उच्च राख कोयला गैसीकरण आधारित मेथेनॉल उत्पादन संयंत्र है।
फिर आप क्या देखेंगे? फिर आप देखेंगे भारत का पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र। ये तीन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने भारत का पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र लॉन्च किया है। रुद्र को राष्ट्रीय super computer mission computering mission के अंतर्गत विगत संगणन विकास केंद्र द्वारा विकसित किया गया है और रुद्र सर्वर राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तृतीय चरण का हिस्सा है। और याद रहे, रुद्र सर्वर सुरक्षित, विश्वसनीय इंटेल जियोन स्केलेबल प्रो प्रोसेसर तकनीक की वर्तमान पीढ़ी पर आधारित डुअल सॉकेट है। रुद्र सर्वर तेज गणना में सहायक सिद्ध होगा और इस स्वदेशी सर्वर से H P C centres, hyper scale data centres, banking, वाणिज्य और विनिर्माण, तेल तथा गैस उद्योग, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, मनोरंजन उद्योग, रक्षा और राष्ट्रीय सुरक्षा सहित विभिन्न क्षेत्र लाभान्वित होंगे। इससे क्या होंगे? लाभान्वित ही होंगे, फायदा फायदा ही होगा। टॉप पाँच सौ सूची, एक आएगी टॉप पाँच सौ सूची है। ये आप देखेंगे कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को जारी विश्व के द्रुततम सुपर कंप्यूटर की सूची, टॉप पाँच सौ की सूची अंठावनवां संस्करण के अनुसार विश्व का द्रुततम सुपर कंप्यूटर फोगाकू है, ये जापान का है। और लिन पैक बेंचमार्क पर फोकागू फोगाकू सुपर कंप्यूटर के अधिकतम संसाधन प्रति गति चार सौ चवालीस पेटा फ्लॉप्स है। और Fugaku super computer RIKEN centre for computational science को भी जापान में स्थापित है। टॉप पाँच सौ की नवंत सूची में शामिल तीन भारतीय सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि एक सौ दो बार स्थान मिला है, पित्यूस एक सौ इक्कीस बार स्थान मिला है, मिहिर एक सौ अट्ठाईस बार स्थान मिला है। लिनपैक बेंचमार्क पर परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर की अधिकतम संसाधन गति चार पॉइंट छह पेटाफ्लॉप्स है। तो आप देखिए कि हमें और उनमें कितना जमीन आसमान का फर्क है। ये चार सौ बयालीस पेटाफ्लॉप्स और चार दशमलव छः पेटाफ्लॉप्स। विश्व के शीर्ष पांच सुपर कंप्यूटर देख लीजिए। ये फुगाकू जापान का है, ये फुतिसो इसका निर्माता है, चार सौ बाईस चार सौ बयालीस पेटाफ्लॉप्स। समिट अमेरिका का है, आई बी एम के द्वारा निर्माता है, एक सौ अड़तालीस दशमलव छः पेटाफ्लॉप्स। सेरा ये अमेरिका का है, आई बी एम द्वारा निर्मित है, चौरानवे दशमलव छः पेटाफ्लॉप्स। सनवे ताही ताहियू लाइट चीन का है, N I N R C P C के द्वारा निर्मित है, तिरानवे पेटाफ्लॉप्स। पर्ल मोटर अमेरिका का है, एच पी ई के द्वारा निर्मित है, सत्तर दशमलव नौ पेटाफ्लॉप्स है ये। चलिए अब बात करते हैं digital quality of life index के बारे में दो हज़ार इक्कीस। ये क्या कह रहा है?
ये तेरह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को इस सूचकांक का तीसरा संस्करण जारी किया गया। प्रथम संस्करण दो हज़ार उन्नीस में जारी किया गया था। और इस सूचकांक को ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड आधारित साइबर सुरक्षा कंपनी सर्फ शार्क द्वारा तैयार किया गया। और इस सूचकांक के तहत जीवन की डिजिटल गुणवत्ता को परिभाषित करने वाले पांच मौलिक स्तंभों के आधार पर विभिन्न देशों की रैंकिंग जारी की जाती है। ये पांच स्तंभ कौन से हैं? इंटरनेट सामर्थ्य, इंटरनेट गुणवत्ता, इलेक्ट्रॉनिक बुनियादी ढांचा, इलेक्ट्रॉनिक्स सुरक्षा, इलेक्ट्रॉनिक सरकार। और सूचना सूचकांक में कुल एक सौ दस देशों को शामिल किया गया है जो विश्व की लगभग नब्बे प्रतिशत जनसंख्या को समाहित करते हैं। ये एक सौ दस देश। और सूचकांक में लगातार दूसरे वर्ष डेनमार्क जीरो दशमलव तिरासी तेरह स्कोर के साथ टॉप पर है। और दूसरे तीसरे स्थान पर आप देखें क्रमशः दक्षिण कोरिया, एशिया में प्रथम भी दक्षिण कोरिया है और फिनलैंड है। तो ये भी याद रखिए। भारत इस सूचकांक में उनसठवें स्थान पर है और दो हज़ार उन्नीस की दो हज़ार बीस की तुलना में भारत की रैंकिंग में दो स्थानों की गिरावट दर्ज की गई है। बत्तीस एशियाई देशों में भारत को सत्रहवां स्थान मिला है। और सूचकांक निर्माण के पांच स्तंभों पर भारत इंटरनेट सामर्थ्य में सैंतालीसवें स्थान पर है, इंटरनेट गुणवत्ता में सड़सठवें स्थान पर है, इलेक्ट्रॉनिक्स बुनियादी ढांचे में इक्यानवें नंबर पर है, इलेक्ट्रॉनिक्स सुरक्षा में छत्तीसवें नंबर पर है, इलेक्ट्रॉनिक्स सरकार के आधार पर तैंतीसवें नंबर पर है। इनसे हम लोग अंदाजा लगा सकते हैं हम लोग कितने पिछड़े हुए हैं। A T L space challenge दो हज़ार इक्कीस ये क्या कह रहा है? ये छह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सी बी एस ई के साथ मिलकर स्कूली छात्रों में अंतरिक्ष नवाचार तथा रचनात्मक विकसित करने के दृष्टिकोण से A T L space challenge दो हज़ार इक्कीस का कार्यक्रम शुरुआत की है। A T L space challenge दो हज़ार इक्कीस को वर्ल्ड स्पेस वीक दो हज़ार इक्कीस के साथ समृद्ध किया गया है। वर्ल्ड स्पेस वीक विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी क्षेत्र के योगदान को रेखांकित करने के लिए वैश्विक स्तर पर प्रत्येक जीरो प्रत्येक वर्ष चार से दस अक्टूबर के मध्य मनाया जाता है। वही यह चैलेंज देश के सभी स्कूलों के विद्यार्थियों, मेंटर एवं शिक्षकों के लिए तैयार किया जाता है। इसमें अटल टिंकरिंग लैब और गैर अटल टिंकरिंग लैब वाले स्कूल भी आपके शामिल हैं। इस चैलेंज में शामिल प्रत्येक दल को चुनौती विषयों में से किसी एक के अंतर्गत प्रश्नों को चुन प्रश्न को चुनकर उसका समाधान तैयार करना होगा। चुनौती विषय का विवरण निम्न है: explorer space, reach space, inhabit space और लीवरेज स्पेस। यह चैलेंज कक्षा छह से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को एक खुला मंच प्रदान करेगा ताकि वे नवाचार के साथ स्वयं डिजिटल युग की अंतरिक्ष तकनीक से जुड़ी समस्याओं का समाधान करने में सक्षम हो सके। फिर आप क्या देखेंगे? फिर आप देखेंगे प्रथम विद्युत वाहन अनुकूल राजमार्ग। ये उन्नीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को कारना कर्ण झील रिसोर्ट स्थापित सौर ऊर्जा आधारित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है। इसके साथ ही दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्ग देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन अनुकूल राजमार्ग बन गया है। सोलर सोलर इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन व्यक्तिगत ग्रिड से जुड़े रूफ टॉप रूफटॉप सोलर संयंत्रों से युक्त है जो चार्जिंग स्टेशनों को हरित और स्वच्छ ऊर्जा की आपूर्ति करते हैं। करण लेक रिजॉर्ट में स्थापित ई वी चार्जिंग स्टेशन रणनीतिक रूप से दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्गों के केंद्र बिंदु पर अवस्थित है और इसे भारतीय हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड द्वारा भारी उद्योग मंत्रालय की योजना फैम एक के अंतर्गत स्थापित किया गया। चार सितंबर दो हज़ार इक्कीस को Power Grid Corporation of India Limited ने शिलांग में मेघालय के प्रथम इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन की आधारशिला रखी थी। और आप देखिए इलेक्ट्रॉनिक वाहनों में यही प्रॉब्लम है कि आपको लंबी दूरी तक तय करनी है तो आप देखिए आप कहाँ चार्जिंग करते रहेंगे, लंबा समय लगेगा चार्जिंग के लिए, और कहाँ मिलेगा ये चार्जिंग स्टेशन। तो अगर उस तरह की सुविधाएं हो जाती हैं तो काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और आप देख रहे हैं कि इस पर वो ध्यान भी दिया जा रहा है। फिर आपका है क्या, राष्ट्रीय हरित राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन। पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन की घोषणा की है। और इस मिशन के माध्यम से भारत को हरित हाइड्रोजन के उत्पादन एवं निर्यात के क्षेत्र में वैश्विक केंद्र बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। और याद रहे, भारत सरकार ने केंद्रीय बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस में हाइड्रोजन ऊर्जा में अनुसंधान एवं विकास हेतु पच्चीस करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। इसके तहत दो हज़ार पचास तक कुल उत्पादित की जाने वाली हाइड्रोजन का तीन चौथाई भाग नवीकरणीय स्रोतों से उत्पादित होगा। और याद रहे कि सर्वप्रथम हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था नामक शब्द की अवधारणा दक्षिण अफ्रीकी रसायन शास्त्री जॉन ब्रोकिस ने प्रस्तुत की है और उनका मत था कि हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था वर्तमान हाइड्रोकार्बन आधारित अर्थव्यवस्था का स्थान ले लेगी। दो हज़ार तीन में भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा बोर्ड गठित किया गया था और दो हज़ार छह में नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा रोड मैप प्रस्तुत किया था। और याद रहे, भारत ने भारत मिशन इनोवेशन नवीकरणीय एवं स्वच्छ हाइड्रोजन चैलेंज I C eight के भागीदार देशों से देशों में से एक है। और याद रहे, मिशन इनोवेशन चौबीस चौबीस देशों एवं यूरोपियन यूनियन की एक प्रमुख वैश्विक पहल है, जिसकी घोषणा तीस नवंबर दो हज़ार पंद्रह में की गई थी। मिशन इनोवेशन का उद्देश्य वैश्विक ऊर्जा स्वच्छ ऊर्जा नवाचारों में तेजी लाना है। एम आई के अंतर्गत आठ नवाचार चुनौतियां शामिल हैं, जिसमें से आप देखेंगे आई सी एट नवीकरणीय एवं स्वच्छ हाइड्रोजन पर केंद्रित है। क्या है? केंद्रित है। अब बात करते हैं वाहन स्क्रैपिंग नीति के बारे में। आखिर ये नीति है क्या? तो आप देखेंगे कि तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने राष्ट्रीय ऑटोमोबाइल स्क्रैपेज नीति का शुभारंभ किया है और इस नीति का शुभारंभ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात में निवेश शिखर सम्मेलन के दौरान किया गया है। वाहन स्क्रैपिंग नीति राष्ट्रीय ऑटोमोबाइल स्क्रैप स्क्रैपिंग पेज नीति और की घोषणा दो हज़ार इक्कीस बाईस के केंद्रीय बजट में की गई थी। और इस नीति के अनुसार पुराने वाहन को स्क्रैप करके करने और नए खरीदने के लिए प्रोत्साहन दिया जाएगा। वह वाहन निर्माता स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र नए वाहन खरीदने पर पाँच प्रतिशत तक की छूट दे सकते हैं। और स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र दिखाने पर नए वाहन के पंजीकरण पर शून्य शुल्क लगेगा। नए वाहनों की एक्स शोरूम कीमत के छः से चार से छः प्रतिशत के बराबर पुराने वाहन का स्क्रैप मूल्य। और इसमें राज्य व्यक्तिगत और वाणिज्यिक वाहनों के लिए रोड टैक्स पर क्रमशः पच्चीस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत तक छूट दे सकता है। पुराने वाहन रखने पर राज्य अतिरिक्त हरित कर लगा सकता है। निजी वाहनों के पंजीकरण शुल्क के नवीकरणीय वृद्धि पर कर सकता है। वाणिज्यिक वाहनों के लिए फिटनेस प्रमाणन की नवीकरणीय शुल्क में वृद्धि कर सकता है। अनुपयुक्त वाहनों का स्वतः पंजीकरण निरस्त हो जाएगा। और इस नीति के अनुसार निम्न वाहनों को छूट दी जाएगी: मजबूत हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहन, सी एन जी, एथेनॉल और एल पी जी जैसे वैकल्पिक ईंधन का उपयोग करने वाले वाहन, खेत में उपयोग होने वाले और कृषि उपकरण जैसे ट्रैक्टर, ट्रेलर और हार्वेस्टर हो गए। क्योंकि आप देखिए पुराने वाहन पुरानी पद्धति से बने हुए हैं और उसमें आप देखते होंगे कि ज़्यादा प्रदूषण भी आपको देखने को मिलता है। जीवाश्म मुक्त इस्पात, ग्रीन स्टील, क्या ग्रीन स्टील, जुलाई दो हज़ार इक्कीस में स्वीडन स्वीडन जीवाश्म ईंधन मुक्त इस्पात ग्रीन स्टील का उत्पादन करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। और स्वीडन इस्पात निर्माता company S S A B ने अन्य दो कंपनियों एल के ए बी लो एस के खनन कंपनी और वेटनफाल ऊर्जा कंपनी के साथ साझेदारी में इसका उत्पादन किया है। और उत्पादन की पहली खेप एस एस बी कंपनी ने अपने ग्राहकों वोल्वो समूह को परीक्षण के तौर पर भेजी है। और ग्रीन स्टील के उत्पादन हेतु जिस तकनीक का प्रयोग किया जाता गया है उसका नाम हाइब्रिड तकनीक है। और तीनों कंपनियों ने वर्ष दो हज़ार सोलह में hydrogen breakthrough iron breakthrough iron making technology का निर्माण किया था। और इस तकनीक का उद्देश्य दो हज़ार छब्बीस की शुरुआत में वाणिज्यिक तौर पर बाजार में जीवाश्म मुक्त स्टील पहुंचाना और औद्योगिक पैमाने पर उद्योग प्रौद्योगिकी का प्रदर्शन करना भी है। क्या करना है? प्रदर्शन करना भी है। और फिर आप देखिए वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक दो हज़ार बीस, इसके बारे में भी जान लीजिए। उनतीस जून दो हज़ार इक्कीस को अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ द्वारा वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया है। वर्ष दो हज़ार पंद्रह से ही जारी होने वाले सूचकांक का यह चौथा संस्करण है। वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक के तहत वैश्विक स्तर पर विभिन्न देशों की साइबर सुरक्षा संबंधी प्रतिबद्धताओं का मापन निम्न पांच स्तंभों के आधार पर किया जाता है। इसमें आप देखेंगे कानूनी उपाय, तकनीकी उपाय, संगठनात्मक उपाय, क्षमता विकास उपाय, सहयोग संबंधी उपाय इसमें शामिल हैं। I T U में के एक सौ एक सौ तिरानवे सदस्य देशों एवं फिलिपी फिलिस्तीन कुल एक सौ चौरानवे देशों के इस सूचकांक में भारत ने एक सौ भारत ने सैंतीस स्थानों की सुधार दसवां स्थान हासिल किया है।
और संयुक्त राज्य अमेरिका आप देखेंगे पहली रैंकिंग पर है सौ स्कोर के साथ। यूनाइटेड किंगडम आप देखेंगे सऊदी अरब ये दूसरे नंबर पर है निन्यानवे दशमलव चौवन स्कोर के साथ। एस्टोनिया निन्यानवे दशमलव अड़तालीस स्कोर के साथ तीसरे नंबर पर है। कोरिया गणराज्य, सिंगापुर, स्पेन चौथे नंबर पर है। रूस, संयुक्त अरब अमीरात, मलेशिया आप देखेंगे पांचवें नंबर पर है। तो यू एस ए पहले नंबर पर है। और ब्रिक्स राष्ट्रों की अगर देखें तो ब्राजील अठारहवें नंबर पर, रूस पांचवें नंबर पर, भारत दसवें नंबर पर, चीन तैंतीसवें नंबर पर और दक्षिण कोरिया माफ करिए दक्षिण अफ्रीका उनसठवें स्थान पर। तो एक ओवरव्यू आप लोग रख सकते हैं। और जी सी आई दो हज़ार बीस में सौ अंकों के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका टॉप पर है। माइक्रोनेशिया, वेटिकन और यमन शून्य अंक के साथ बीसी जी सी आई दो हज़ार बीस में अंतिम स्थान एक सौ बयासीवें स्थान पर है। तो ये भी याद रखिएगा, अंतिम और ऊपर से टॉप कौन कर रहा है ये आप लोग याद रखा करिएगा। चलिए अब बात करते हैं हम लोग शरीर एवं स्वास्थ्य विषयक वैज्ञानिक गतिविधियां जो हुई हैं बीस इक्कीस में, इक्कीस बाईस में, ठीक है। दुनिया का पहला तीन खुराक वाला रेबीज टीका ये आठ अप्रैल दो हज़ार बाईस को अहमदाबाद गुजरात स्थित प्रमुख फार्मा कंपनी कैडिला द्वारा विश्व का पहला तीन खुराक वाला रेबीज टीका पर लॉन्च किया गया। रेबीज मुक्त भारत के उद्देश्य से कैडिला द्वारा वन टू थ्री अभियान के साथ इस नोबल वैक्सीन को जारी किया गया है। और कंपनी द्वारा इस तीन खुराक वाले एंटी रेबीज वैक्सीन का नाम T H R A V I S Thraviz रखा गया है इसका। और थ्रावीज का नाम यह टीका पुनः संयोजन नैनोकण आधारित जी प्रोटीन टीका है। यह रेबीज जी प्रोटीन के विरुद्ध एंटीबॉडी उत्पन्न करता है जो रेबीज वायरस को बेअसर करता है। और याद रहे कि भारत ने दो हज़ार तीस तक रेबीज मुक्त होने का लक्ष्य रखा है। गोवा भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य है। कौन? गोवा। और गोवा आप लोग घूमने की दिलचस्पी रखते होंगे, जाना भी चाहिए मनुष्य को। मनुष्य में सुअर के हृदय का प्रत्यारोपण, आप समझ रहे हैं, इतनी भी आगे हमारी स्वास्थ्य प्रणाली चली गई। मनुष्य का जो हृदय रहता है इसमें सुअर का हृदय भी लगाया जा सकता है। जनवरी दो हज़ार बाईस में अमेरिका के संतावन वर्षीय डेविड बेनेट के अंदर सुअर के हृदय का सफल प्रत्यारोपण किया गया है। यह प्रत्यारोपण मैरी मैरीलैंड मेडिकल सेंटर विश्वविद्यालय के डॉक्टर द्वारा किया गया है। आनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर के दिल को अनियमित दिल की धड़कन वाले रोगी में प्रत्यारोपित किया गया है। और मानव में जानवर के अंग प्रत्यारोपण को जेनो जेनोट्रांसप्लांटेशन या विषम जात प्रत्यारोपण कहा जाता है। और जेनोट्रांसप्लांटेशन एक विषम जात प्रत्यारोपण है जो पहली बार उन्नीस सौ अस्सी के दशक में मनुष्य में किया गया था, जिसमें एक बच्चे के अंदर बबून का हृदय प्रत्यारोपित किया गया था और बच्चे की इक्कीस दिन बाद मौत हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। अमेरिका के संतावन वर्षीय डेविड बेनेट की भी हृदय प्रत्यारोपण के पश्चात आठ मार्च दो हज़ार बाईस को इनकी भी डेथ हो गई है।
चलिए, तो ये याद रखिएगा। फिर आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन छब्बीस जनवरी छब्बीस फरवरी दो हज़ार बाईस को केंद्रीय मंत्रिमंडल में आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को राष्ट्रीय स्तर पर शुरू करने की हेतु मंजूरी प्रदान की गई है। यह केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तत्वाधान में एक केंद्रीय क्षेत्र की परियोजना है। इस मिशन हेतु पाँच वर्षों की अवधि के लिए सोलह सौ करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण इस मिशन हेतु कार्यान्वयन एजेंसी होगी और इस मिशन के तहत आप देखेंगे नागरिक अपना आमा माकरी Abha Ayushman Bharat health account number बना सकेंगे। इस नंबर से उसके डिजिटल स्वास्थ्य का रिकॉर्ड को जोड़ा जा सकेगा। यह मिशन टेलीमेडिसिन जैसी तकनीकों के उपयोग को प्रोत्साहित करके और स्वास्थ्य सेवाओं के स्तर राष्ट्रीय स्तर पर विकल्प चयन को सक्षम करके गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल स्वास्थ्य देखभाल तक न्यायसंगत पहुंच में सुधार करेगा। इस मिशन का प्रायोगिक चरण छह केंद्र शासित प्रदेशों लद्दाख, चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली, दमन द्वीप, पुदुचेरी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप में सफलतापूर्वक पूरा किया जा चुका है। फिर आप देखेंगे स्वदेश प्रथम multi modal neuro imaging database. हाल ही में स्वदेश नामक पहली पहले बेहद स्तरीय multi modal neuro neuro imaging database का उद्घाटन किया गया है। यह विश्व की पहली multi modal brain imaging data और एनालाइट एनालिटिक्स है। पहले इसे जैव प्रौद्योगिकी विभाग राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र गुरुग्राम हरियाणा द्वारा विकसित किया गया है। और आप देखेंगे स्वदेश एक विशिष्ट मस्तिष्क पहल है। यह पहल उन प्रमाणित न्यूरो इमेजिंग, न्यूरोकेमिकल, न्यूरोसाइकोलॉजिकल आंकड़ों एवं एनालिटिक्स पर केंद्रित है जो मस्तिष्क संबंधी विकारों के प्रबंधन हेतु अनुसंधानकर्ताओं को उपलब्ध कराए गए हैं। फिर आप देखें विश्व मलेरिया रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस को देख लीजिए। ये क्या कह रहा है, छह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने विश्व मलेरिया रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार बीस में वैश्विक स्तर पर दो सौ इकतालीस मिलियन अनुमानित मलेरिया के मामले दर्ज किए गए हैं। दो हज़ार बीस में विश्व भर में आप देखेंगे छह लाख सत्ताईस हजार लोगों को म, की, की मलेरिया से मृत्यु हो गई है। आप समझ रहे हैं, एक बड़ी संख्या होती है। रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बीस के मध्य मृतकों की संख्या में बारह प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, बढ़ोतरी। उप सहारा अफ्रीका क्षेत्र अब भी मलेरिया में से सबसे ज़्यादा ग्रसित है। यहाँ कुल वैश्विक मलेरिया मामलों में लगभग पंचानवे प्रतिशत और कुल मृत्यु का छियानवे प्रतिशत दर्ज किया गया है। गरीब है इसलिए आप देख रहे हैं। वैश्विक स्तर पर सभी मलेरिया मामलों का एक दशमलव सात प्रतिशत और कुल मृत्यु का एक दशमलव दो प्रतिशत भारत में दर्ज किया गया है। और दक्षिण पूर्व एशिया में मलेरिया के कुल मामलों में भारत में तिरासी प्रतिशत मामले के लिए जिम्मेदार है। और जबकि इसी क्षेत्र दक्षिण पूर्व एशिया में घटित कुल मृत्यु दर में भारत की हिस्सेदारी बयासी परसेंट है। तो एशिया में हम लोग भी पिछड़े हुए हैं। कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन, और आप देखिए जब से कोरोना महामारी आई है तो नए नए कोई ना वेरिएंट आते ही रहे हैं। चौबीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को दक्षिण अफ्रीका से सार्स कोविड टू विषाणु का एक नए संस्करण का पता चला है। इस संस्करण को B dot one dot B dot one dot one dot पाँच सौ उनतीस या ओमिक्रॉन क्रॉन नाम दिया गया है। और यह वेरिएंट बहुत बहुत अधिक संख्या में उत्परिवर्तन दर्शाता है। B point one point one point five two nine है ओमिक्रॉन। और इसे डब्ल्यू एच ओ द्वारा वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित किया गया है। सर्वप्रथम भारत में चिन्हित किए गए कोरोना वायरस के स्वरूप बी वन डॉट वन छः सौ सत्रह को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दस मई दो हज़ार इक्कीस को वैश्विक चिंता के स्वरूप में वर्गीकृत किया था। और बी डॉट वन डॉट छः सौ सत्रह को डेल्टा नाम से भी जाना जाता है। भारतीय वैज्ञानिकों ने सर्वप्रथम डेल्टा डेल्टा स्वरूप की पहचान और उसे वैश्विक डाटाबेस में दर्ज कराया। डेल्टा संस्करण बी पॉइंट आप देखेंगे one point six one seven के तीन प्रकार हैं। इसमें आप देखेंगे बी डॉट या दशमलव वन दशमलव छः सौ सत्रह वन और इसमें आप देखिए बी दशमलव डॉट आप देखेंगे कि डॉट छः सौ सत्रह डॉट दो और फिर आप देखिए तीन, ये अलग अलग तीन प्रकार के हैं। और इसमें से बी डॉट वन डॉट छः सौ सत्रह डॉट वन और बी डॉट वन डॉट छः सौ सत्रह तीन को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट, जबकि बी डॉट वन डॉट छः सौ सत्रह डॉट टू को डेल्टा प्लस को वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया गया है। डेल्टा प्लस वेरिएंट में डेल्टा वेरिएंट की तुलना में एक अतिरिक्त म्यूटेशन होता है। इसे आप देखेंगे म्यूटेशन को K four one seven N mutation नाम दिया गया है। सर्वप्रथम यू के में खोजे गए कोरोना वायरस के four B dot one dot one dot seven संस्करण का डब्ल्यू एच ओ द्वारा नाम अल्फा दिया गया है। और दक्षिण अफ्रीका में खोजे गए कोरोना वायरस के बी डॉट वन डॉट तीन सौ इक्यावन संस्करण को डब्ल्यू एच ओ द्वारा नाम बीटा दिया गया है। सर्वप्रथम ब्राजील में खोजे गए कोरोना वायरस के पी डॉट वन संस्करण को डब्ल्यू एच ओ द्वारा नाम दिया गया गामा। क्या दिया गया? गामा नाम दिया गया। तो ये भी याद रखिएगा। आई वी एफ तकनीक से भारत में पहली बार बनी है भैंस के बछड़े का नाम जन्म। ए बाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को जारी विज्ञप्ति के अनुसार कृत्रिम गर्भाधान गर्भाधान की आई वी एफ तकनीक के माध्यम से भारत में पहली बार बनी भैंस के बछड़े ने जन्म लिया है। और बन बन्नी भैंस नस्ल की भैंस के छह बार आई वी एफ गर्भाधान के बाद प्रथम आई वी एफ बन्नी बछड़े का जन्म हुआ है। यह प्रक्रिया सुशीला एग्रो फार्म्स द्वारा पूरी की गई, जो गुजरात के सोमनाथ जिले में धनेज गांव में स्थित है। याद रहे दो हज़ार सत्रह में छत्तीसगढ़ के गोपाल नगर में आई वी एफ तकनीक से भारत के प्रथम गाय के बछड़े का जन्म हुआ है। किसके? गाय के बछड़े का। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। क्या रख सकते हैं? याद रखना चाहिए मुझे लगता है।
और बन्नी भैंस के बारे में अगर हम बात करें तो बन्नी भैंस को कच्छी या कुंडी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। बन्नी भैंस अपने उत्कृष्ट जर्म जर्म प्लाज्म, अपनी दुग्ध उत्पादकता और प्रतिकूल परिस्थितियों में जीवित रहने की क्षमता के लिए जानी जाती है। यह सूखे के दौरान लंबी दूरी तक यात्रा कर सकती है और साथ ही यह भैंस एक रोग प्रतिरोधी नस्ल है। यह नस्ल ज़्यादातर गुजरात के कच्छ जिले में पाई जाती है। बन्नी भैंस अपने एक स्तन स्तन स्रावण औसतन अट्ठाईस सौ संतावन दशमलव दो किलोग्राम दूध देती है, जिसमें वसा की मात्रा छः दशमलव पैंसठ प्रतिशत तक होती है। दो हज़ार दस में इसे देश की चौ ग्यारहवीं भैंस नस्ल के रूप में राष्ट्रीय मान्यता प्रदान की गई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ये भैंस पहली ऐसी नस्ल है जिसे राष्ट्रीय स्तर पर इस तरह की मान्यता दी गई है। क्या दी गई है? मान्यता दी गई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्या रखिएगा? याद तो रखना ही होगा, क्या कर सकते हो। भारत में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को भारत में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का आंकड़ा सौ करोड़ एक अरब के महत्वपूर्ण पड़ाव तक पहुंच गया है। यह उपलब्धि यह उपलब्धि टीकाकरण प्रारंभ होने के नौ महीनों यानी कि दो सौ उन्यासी दिनों में अर्जित की गई है। भारत में कोविड नाइन्टीन टीके की पहली खुराक सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को एम्स नई दिल्ली में टीकाकरण अभियान के दौरान सफाई कर्मचारी मनीष कुमार को प्रदान की गई थी। ये भी जरूर याद रखिएगा। इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को नई दिल्ली स्थित राम मनोहर लोहिया अस्पताल में दिव्यांग अरुण रॉय वाराणसी को कोविड नाइन्टीन के की, की, की टीके की सौवीं करोड़वीं खुराक दी गई थी। कितनी? सौवीं करोड़वीं। और स्वास्थ्य स्वास्थ्य देखभाल कर्मियों को पहले चरण में टीका लगाने के साथ देशव्यापी कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को प्रारंभ किया गया था। को कोरोना से संबंधित आप लोग एक ओवरव्यू याद रखिएगा, इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और उन्नीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को भारत ने कोविड नाइन्टीन के एक करोड़वें टीकाकरण की महत्वपूर्ण पड़ाव को पार कर लिया है। यह उपलब्धि अर्जन करने में चौंतीस दिन का समय लगा है, जो कि विश्व में दूसरा सबसे तेज टीकाकरण रहा है। और अमेरिका ने एक करोड़ टीकाकरण का लक्ष्य इकतीस दिनों में, जबकि यू के ने छप्पन दिनों में पूरा किया है। कब? छप्पन दिनों में पूरा किया है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। याद रखोगे या नहीं रख पाओगे? रखना तो है ही, कैसे ही रखो, कैसे ही रखो। मॉस मॉस्क्यूरिक्स प्रथम मलेरिया रोधी टीका ये छह अक्टूबर छह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा I R T S और एस oblique A S O zero one नामक टीके के व्यापक प्रयोग की संस्तुति की गई है। इस टीका का व्यावसायिक नाम मॉस क्यू क्यूरिस है क्यूरेक्स है और विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा अनुमोदित यह प्रथम मलेरिया रोधी टीका है। यह टीका मध्यम से उच्च प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम मलेरिया संचरण वाले उप सहारा अफ्रीका तथा अन्य क्षेत्रों में बच्चों को दिया जाएगा। ब्रिटिश दवा निर्माता ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन द्वारा इस टीके को विकसित किया गया है। यह विश्व स्तर पर सबसे घातक मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम के खिलाफ काफ़ी प्रभावी है। हालांकि यह टीका प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, जो अफ्रीका से बाहर कई देशों में प्रबल है, के विरुद्ध कोई सुरक्षा प्रदान नहीं करता है। यह अब तक का एकमात्र और पहला ऐसा टीका है जिसमें अफ्रीकी बच्चों में जानलेवा गंभीर मलेरिया को कम करने की क्षमता देखी गई है। दो हज़ार सोलह में डब्ल्यू एच ओ द्वारा अफ्रीका के तीन देशों घाना, केन्या, मलावी के चुनिंदा क्षेत्रों में इस टीके के प्रायोगिक रूप से प्रयोग की को स्वीकृति प्रदान की थी। आर टी एस मले एस मलेरिया का पहला ऐसा टीका है जिसे नैदानिक विकास प्रक्रिया को पूरा किया है। साथ ही इसे यूरोपीय मेडिसिन एजेंसी द्वारा सकारात्मक वैज्ञानिक मान्यता भी प्राप्त हुई है। यह मलेरिया का पहला टीका है जिसे तीन देशों घना, केन्या, मालवी ने अपने बाल प्रतिरक्षण कार्यक्रम में भी शामिल किया है। क्या किया है? शामिल किया है। Medicine from the sky, medicine from the sky. ग्यारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को तेलंगाना के विकाराबाद जिले में से मेडिसिन फ्रॉम the sky परियोजना प्रारंभ की गई। इस परियोजना के लॉन्च होने के साथ तेलंगाना टीकों से युक्त पेलोड की आपूर्ति के लिए दृश्य सीमा से परे उड़ान शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। और परियोजना के तहत ड्रोन के माध्यम से दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों में दवाएं, टीका और रक्त की आपूर्ति करना। दवा वितरण हेतु आठ वितरण भागीदार इस परियोजना में शामिल हैं, जैसे ब्लू डार्ट मेड एक्सप्रेस। यह परियोजना तेलंगाना सरकार की पहल पर सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के नेतृत्व में विश्व आर्थिक मंच, नीति आयोग और हेल्थ नेट ग्लोबल के सहयोग से चलाई जा रही है। अब आप देखिए हृदयाघात शोध हेतु भारत का पहला बायो बैंक, इसमें क्या कहा गया है? पाँच अगस्त दो हज़ार इक्कीस को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा Shri Chitra Tirunal Institute for Medical Sciences and Technology Thiruvananthapuram Kerala में भारत के पहले हृदयघात शोध बायो बैंक का उद्घाटन किया गया है। यह भविष्य के उपचारों के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में रक्त बायोप्सी और निदानिक आंकड़ों एकत्रित करेगा और यह भविष्य के उपचारों और प्रौद्योगिकियों के विकास में मार्गदर्शन करने में सहायक होगा। यह बायोबैंक भारतीय बच्चों और वयस्कों में हृदय संबंधी बीमारियों और हृदयघात के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करेगा, जो पश्चिमी देशों की तुलना में काफ़ी अलग है।
और आप देखेंगे कि यह आणविक तरीकों को समझने में बहुत मददगार साबित होगा और हृदयघात के कारणों की पहचान, निदान और उपचार में सुधार करेगा। यह भारत एवं विदेशों में अनुसंधान की सुविधा प्रदान करेगा। इसकी भंडारण सुविधा में माइनस बीस से माइनस अस्सी डिग्री मैकेनिकल फ्रीजर और एक तरल नाइट्रोजन भंडार भंडारण प्रणाली शामिल है, जो माइनस एक सौ चालीस डिग्री सेल्सियस पर जैव नमूने कई वर्षों तक संग्रहित कर सकती है। और Shri Chitra Tirunal Institute for Medical Sciences and Technology स्थित बायोबैंक ने हाइपरट्रॉफिक कार्डियो कार्डियोमायो मायोथे मायोपैथी में सहयोगात्मक अनुसंधान के लिए इन स्टेम बेंगलोर के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर भी किए हैं, जो दिल की मांसपेशियों के फूलने से संबंधित है। और जैसा कि पहले आपको बताया है कि गोवा आपका देश का प्रथम रेबीज मुक्त राज्य बना है, इसके बारे में जान लीजिए। तेईस जून दो हज़ार इक्कीस को गोवा रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। इसकी घोषणा गोवा के मुख्यमंत्री साहब ने की है। इस घोषणा का अर्थ है कि राज्य ने मनुष्यों और कुत्तों दोनों में रेबीज विषाणु के संक्रमण पर नियंत्रण कर लिया है और गोवा दो हज़ार अठारह से रेबीज से मानव मृत्यु का एक भी मामला सामने नहीं आया। और गोवा में रेबीज नियंत्रण का कार्य मिशन रेबीज परियोजना द्वारा किया गया और जिसे केंद्र सरकार के अनु, अनुदान के माध्यम से संचालित किया जा रहा है। मिशन रेबीज ब्रिटेन आधारित एक चैरिटी समूह है जो विश्व भर में रेबीज उन्मूलन हेतु कार्यक्रम का संचालन करता है। और दो हज़ार तेरह में भारत में इस मिशन की शुरुआत हुई थी, जो विश्व में रेबीज का एक हॉटस्पॉट है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यूनाइटेड अगेंस्ट रेबीज पहल के माध्यम से विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन और संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन के साथ वर्ष दो हज़ार तीस तक कुत्तों के साथ कारण रेबीज से मानव मृत्यु को समाप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। रेबीज अलर्क या जलांतक का एक विषाणु जनित रोग है। चीन मलेरिया मुक्त हुआ है, हमारा पड़ोसी है ना चाइना, उसी की बात हो रही है। जून दो हज़ार इक्कीस में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चीन को मलेरिया मुक्त घोषित किया है। और चीन में उन्नीस सौ चालीस के दशक में प्रति वर्ष तीस मिलियन मलेरिया का मलेरिया के मामले दर्ज किए गए थे। पिछले तीन दशक में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र प्राप्त करना वाला चीन डब्ल्यू एच ई पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र का पहला देश है। पश्चिमी प्रशांत क्षेत्र में जिन देशों ने मलेरिया मुक्त देश का प्रमाण पत्र हासिल किया उसमें ऑस्ट्रेलिया उन्नीस सौ इक्यासी में, सिंगापुर उन्नीस सौ बयासी में, ब्रुनेई दारुसलाम सलाम ए उन्नीस सौ सतासी में शामिल है। चीन सहित विश्व स्तर पर चालीस देशों और क्षेत्रों को डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया मुक्त प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। हाल ही में El Salvador, Argentina, Algeria, Paraguay, Uzbekistan को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है। भारत में मलेरिया उन्मूलन हेतु प्रयास दो हज़ार पंद्रह में आरंभ हुआ और दो हज़ार सोलह में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने मलेरिया उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय रूपरेखा दो हज़ार सोलह से दो हज़ार तीस को लॉन्च किया है। और जुलाई दो हज़ार सत्रह में मंत्रालय द्वारा मलेरिया उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय रणनीतिक योजना दो हज़ार सत्रह से बाईस को लॉन्च किया गया।
फिर आप देखेंगे टू डी जी आयुष चौंसठ, ये क्या है? ये आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि मई दो हज़ार इक्कीस में drugs controller general of India D C G I ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दवा टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज के आपात इस्तेमाल को मंजूरी प्रदान की। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की प्रयोगशाला Institute for of Nuclear Medicine and Allied Sciences द्वारा टू डी जी दवा एक एंटी कोविड नाइन्टीन चिकित्सीय अनुप्रयोग विकसित किया गया है इसमें। और N I N M A S ने यह कार्य डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज हैदराबाद के सहयोग से किया है। यह दवा वायरस से संक्रमित कोशिकाओं में संग्रहित हो जाती है और वायरस के संश्लेषण और ऊर्जा उत्पादन को रोककर वायरस को विकसित होने से रोक देती है। मई दो हज़ार इक्कीस में आयुष मंत्रालय द्वारा आयुष चौंसठ पॉली हर्बल हर्बल आयुर्वेदिक ड्रग्स एवं काबासुआ सुरा कोडीनीर सिद्धा ड्रग्स औषधि के राष्ट्रव्यापी वितरण का अभियान शुरू किया गया। आयुष चौंसठ दवा हल्के और मध्यम कोविड नाइन्टीन संक्रमण के लिए लाभकारी है। आयुष चौंसठ का दवा सप्तपर्ण, कुटकी, चिरायता, कुबेराक्ष नामक औषधियों से बनी है। आयुष चौंसठ औषधि को आयुष मंत्रालय की केंद्रीय आयुर्वेदीय विज्ञान अनुसंधान परिषद द्वारा विकसित किया गया और इस दवाई को लेने की सलाह आयुर्वेदिक एवं योग आधारित नेशनल क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल द्वारा भी दी गई है। ये दोनों दवाएं कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए लाभकारी हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं पर्यावरण विज्ञान के बारे में। जो भी दो हज़ार इक्कीस बाईस में पर्यावरण से जुड़ी हुई घटनाएं हुई हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग, जरूरी है देखना। तो देश का पहला सी वीड पार्क ये सोलह अप्रैल दो हज़ार बाईस को मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी राज्य मंत्री ने तमिलनाडु में देश का पहला सी वीड पार्क स्थापित करने की घोषणा की है। इस पार्क की स्थापना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत की जाएगी। सी वीड पार्क को विशेष आर्थिक क्षेत्र का दर्जा प्रदान किया जाएगा। और याद रहे, सी वीड लाल, हरे या फिर भूरे समुद्री शैवाल हैं। सी वीड की बहुत सी प्रजातियां खाने योग्य होती हैं और बहुत सी मनुष्य के लिए व्यावसायिक महत्व की होती हैं। कार्बन तटस्थ कृषि, एक कार्बन तटस्थ कृषि का तात्पर्य कृषि के दौरान होने वाले ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन और अवशोषण के बीच संतुलन स्थापित करना है ताकि निवल शून्य की स्थिति उत्पन्न हो सके। केरल सरकार ने बजट दो हज़ार बाईस तेईस में कार्बन तटस्थ की कृषि कृषि को अपनाने का निर्णय लिया है। ऐसा करने वाला केरल भारत का पहला राज्य बन गया है और इसके लिए केरल सरकार ने राज्य बजट में दो हज़ार बाईस तेईस हेतु छः करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। और पहले चरण में कृषि विभाग और आदिवासी क्षेत्र के तहत तेरह कृषि क्षेत्रों में कार्बन तटस्थ कृषि लागू की जाएगी और दूसरे चरण में कुल एक सौ चालीस विधानसभा क्षेत्रों में यह कृषि पद्धति लागू की जाएगी। और याद रहे, भारत में कुल ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कृषि एवं समृद्ध क्षेत्र का योगदान लगभग पंद्रह प्रतिशत है। कितना? पंद्रह प्रतिशत है।
और फिर आप देखेंगे वैश्विक पवन दो हज़ार बाईस, वैश्विक पवन रिपोर्ट दो हज़ार बाईस, इसमें क्या कहा गया है? हाल ही में वैश्विक पवन ऊर्जा परिषद द्वारा यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार इक्कीस में वैश्विक स्तर पर लगभग चौरानवे चौरानवे यानी कि तिरानवे दशमलव छः गीगावाट पवन ऊर्जा क्षमता स्थापित की गई है, और जो वृद्धि की दृष्टि से दो हज़ार बीस के बाद दूसरा श्रेष्ठ वर्ष रहा है। क्या रहा है? टॉप देश रहा है एक तरह से। और यह वृद्धि वर्ष दो हज़ार बीस में स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता पंचानवे दशमलव तीन गीगावाट से एक दशमलव आठ प्रतिशत कम है। क्या है? कम है। और तिरानवे दशमलव छः गीगा गीगावाट क्षमता में सर्वाधिक भागीदारी क्रमशः चाइना की पचास दशमलव इक्यानवे प्रतिशत, अमेरिका की तेरह दशमलव अंठावन प्रतिशत, ब्राजील की चार दशमलव जीरो छः परसेंट रही है। और अपतटीय पवन ऊर्जा क्षमता दो हज़ार इक्कीस में इक्कीस दशमलव एक गीगावाट स्थापित की गई है, जो जो दो हज़ार बीस की तुलना में तीन गुना अधिक है। चीन ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस में विश्व की कुल अपतटीय पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता का अस्सी प्रतिशत स्वयं स्थापित किया है। और रिपोर्ट के अनुसार अब विश्व में पवन ऊर्जा की कुल स्थापित क्षमता आठ सौ सैंतीस गीगावाट है, जिसमें सर्वाधिक हिस्सेदारी क्रमशः चीन एवं अमेरिका की है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में कुल एक दशमलव चार गीगावाट पवन ऊर्जा की स्थापना की गई है, जबकि दो हज़ार बीस में एक दशमलव एक गीगावाट पवन ऊर्जा स्थापित की गई थी। और आप देखेंगे नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार भारत पवन ऊर्जा की स्थापित क्षमता में विश्व में चौथे स्थान पर है। मार्च दो हज़ार इक्कीस तक भारत में कुल स्थापित पवन उनतालीस दशमलव पच्चीस गीगावाट है। पारे पर मीना माता अभिसमय कॉप ये आप देखेंगे कि फोर, ये क्या कहता है? पारे पर मीना माता अभिसमय के पक्षकारों के सम्मेलन की सम्मेलन की चौथी बैठक सी ओ पी फोर दो खंडों में आयोजित हुई है। कितने? दो खंडों में। और प्रथम खंड आप देखेंगे एक नवंबर से पाँच नवंबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य ऑनलाइन माध्यम से संपन्न हुई, जबकि द्वितीय खंड का आयोजन इक्कीस इक्कीस से पच्चीस मार्च दो हज़ार बाईस के दौरान वाली इंडोनेशिया में हुआ है। वाली आयोजित सम्मेलन में इंडोनेशिया एक वैश्विक बाली घोषणा पत्र प्रस्तुत किया गया है। इसमें इसमें मीना माता अभी समय के पक्षकारों से वैश्विक स्तर पर हो रहे पारे के गैर कानूनी व्यापार से निपटने का आह्वान किया गया है। हालांकि यह घोषणा पत्र गैर बाध्यकारी है, जबरदस्ती किसी पर लाभ का लागू नहीं हो सकता है। पारे पर मीना माता अभी समय दो हज़ार तेरह में जापान में हस्ताक्षरित हुआ था। कहाँ? जापान में। और यह मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को पारे के प्रतिकूल प्रभाव से प्रभाव से बचाने के लिए विश्व की पहली कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है। इस अभिसमय का नाम उस जापानी नगर मिनामाता के नाम पर रखा गया है, जो उन्नीस सौ पचास के दशक में मिनामाता रोग का केंद्र बन गया था। मिनामाता रोग पारे की गंभीर विषाक्तता के कारण होने वाली एक तांत्रिका संबंधी बीमारी है। भारत ने वर्ष दो हज़ार चौदह में इस अभिसमय पर हस्ताक्षर किए थे और दो हज़ार अठारह में इसकी अभिपुष्टि की थी और यह अभिसमय दो हज़ार सत्रह में लागू हुआ था। कब? दो हज़ार सत्रह में। फिर आप देखेंगे वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस आई हुई है। इसमें क्या कहा गया है?
बाईस मार्च दो हज़ार बाईस को स्विट्जरलैंड स्थित वायु गुणवत्ता प्रौद्योगिकी कंपनी I Q air द्वारा वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस जारी की गई है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस एक सौ सत्रह देशों के P M two point five आंकड़ों पर आधारित है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार वार्षिक औसत P M two point five सांद्रता की दृष्टि से शीर्ष तीन देश क्रमशः एक बांग्लादेश, चार दूसरे पर पाकिस्तान तीसरे पर है। और इस दृष्टि से Bharat P M two point four सांद्रता में आप देखेंगे कि आपका पांचवें स्थान पर रहा है। क्या पांचवें स्थान पर रहा है Bharat. World air quality report दो हज़ार इक्कीस के अनुसार लगातार चौथे वर्ष विश्व की सबसे प्रदूषित राजधानी नई दिल्ली है, हमारी है जो Delhi. World air quality report दो हज़ार इक्कीस के अनुसार वर्ष दो हज़ार इक्कीस में मध्य एवं दक्षिण कोरिया एशिया के पंद्रह सबसे प्रदूषित शहरों में भारत के ग्यारह शहर शामिल हैं। भारत का कोई भी शहर डब्ल्यू एच ओ द्वारा वायु गुणवत्ता दिशा निर्देशों के तहत विनिर्दिष्ट ए के स्थान स्तर को प्राप्त नहीं कर सका है। ये आप देखेंगे फाइव म्यू जी प्रति घन मीटर में एक तरह से प्राप्त नहीं कर सका है। फिर आप देखेंगे भारत की आर आर्कटिक नीति को देख लीजिए। किसकी? भारत की आर आर्कटिक नीति ये आपको देखने को मिलेगा। सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस को पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा भारत की आर्कटिक नीति जारी की गई है। और इसमें आप लोग देखेंगे कि इस आर्कटिक नीति का शीर्षक रहा है भारत और आर्कटिक सतत विकास के लिए साझेदारी का निर्माण। और इस नीति का उद्देश्य संसाधन संपन्न और तेजी से बदलते आर्कटिक क्षेत्र के साथ भारत के सहयोग को बढ़ाना है। और भारत की आर्कटिक नीति के छह स्तंभ हैं जो निम्न हैं: विज्ञान एवं अनुसंधान, जलवायु एवं पर्यावरण संरक्षण, और आप देखेंगे आर्थिक और मानव विकास, परिवहन और कनेक्टिविटी, गवर्नेंस और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, राष्ट्रीय क्षमता निर्माण। और याद रहे आर्कटिक आर्कटिक को सामान्यतः आर्कटिक वृत्त के ऊपर के क्षेत्र में के रूप में संदर्भित किया जाता है। क्या किया जाता है? संदर्भित किया जाता है। और आप देखेंगे आठ आर्कटिक देश यथा Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, रूस, स्वीडन, अमेरिका आर्कटिक परिषद के का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? निर्माण करते हैं। और इसमें आप देख भारत की आर्कटिक के साथ जुड़ाव की शुरुआत फरवरी उन्नीस सौ बीस में पेरिस में स्वालबार्ड संधि के तहत हुई थी। और भारत ने दो हज़ार सात में आर्कटिक क्षेत्र हेतु अपने प्रथम वैज्ञानिक अभियान को लॉन्च किया है। दो हज़ार आठ में स्वार स्वालबार्ड स्थित अंतर्राष्ट्रीय आर्कटिक अनुसंधान बेस में भारतीय अनुसंधान स्टेशन हिमाद्री हिमाद्री को राष्ट्र को समर्पित किया किया गया। और वर्ष दो हज़ार चौदह में कांग्स जॉर्डन में इंड आर्क नामक भारत की प्रथम बहु सेंसर मोड वेधशाला की तैनाती हुई है। और दो हज़ार सोलह में भारत की सुदूर उत्तरी वायुमंडलीय प्रयोगशाला की स्थापना ग्रो ग्रो डेट में हुई है। फिर आप देखेंगे ये क्या है, डीप ओशन मिशन। ये सोलह मार्च दो हज़ार बाईस को पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा डीप डीप ओशन मिशन को लॉन्च किया गया है और इस अभियान को पाँच वर्ष की अवधि के चरणबद्ध रूप से लागू किया जाएगा। इस मिशन की अनुमानित लागत चार हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपए है होगी और इसका पहला चरण आप देखें तीन वर्षों यानी कि दो हज़ार इक्कीस से चौबीस के लिए लागू किया जाएगा। डीप ओशन मिशन एक बहु मंत्री स्तरीय बहु विषयक कार्यक्रम है। डीप ओशन मिशन एक केंद्रीय क्षेत्र की परियोजना है। इस मिशन का प्रस्ताव पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने किया था, जो इस मिशन के कार्यान्वयन हेतु नोडल मंत्रालय है। डीप ओशन मिशन के तहत तीन व्यक्तियों को समुद्र में छह हज़ार मीटर की गहराई तक ले जाने हेतु एक मानवयुक्त पनडुब्बी का विकास किया जाएगा। और याद रहे, यह अभी तक कुछ चुनिंदा देश जैसे अमेरिका, फ्रांस, जापान, रूस, चीन ही ऐसी प्रौद्योगिकी से युक्त है। मध्य हिंद महासागर में छह सौ छह हज़ार मीटर की गहराई से पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के खनन के लिए एक एकीकृत खनन प्रणाली भी एक विकसित की जाएगी। डीप ओशन मिशन और महासागरीय संसाधनों के माध्यम से भारत का लक्ष्य सौ बिलियन डॉलर से अधिक की ब्लू इकोनॉमी को प्राप्त करना है। डीप ओशन मिशन भारतीय अंतरिक्ष मिशन अनुसंधान संगठन इसरो के सहयोग से संचालित किया किया जाएगा। और याद रहे, संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस से तीस को सतत विकास के लिए महासागर विज्ञान का दशक घोषित किया है। फरवरी दो हज़ार उन्नीस में प्रतिपादित भारत सरकार के विजन न्यू इंडिया दो हज़ार तीस में ब्लू इकोनॉमी को समृद्धि के दस महत्वपूर्ण क्षेत्रों से से एक, एक माना गया है। क्या माना गया है? माना गया है। फिर आप देखेंगे अरावली जैव विविधता पार्क भारत का प्रथम ओ ई सी एम ए स्थल है, तो इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। दो फरवरी दो हज़ार बाईस को विश्व आर्द्र भूमि दिवस के अवसर पर गुरुग्राम स्थित अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला O E C M C M स्थल घोषित किया गया है। और आप देखते हैं कि दो दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है और यह दर्जा अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण द्वारा प्रकृति संरक्षण संघ द्वारा प्रदान किया गया है। गुरुग्राम स्थित चालीस वर्ष पुराने खनन स्थल को एक शहरी वन में परिवर्तित करने के माध्यम से अरावली जैव विविधता पार्क को विकसित किया गया है। यह पार्क गुरुग्राम नगर निगम और I am Gurgaon का एक संयुक्त उद्यम है। यह पार्क लगभग तीन सौ बानवे एकड़ क्षेत्र में गुरुग्राम हरियाणा में फैला हुआ है। दो हज़ार अठारह में पर्यावरण अनुसंधान और शिक्षा केंद्र के एक अध्ययन के अनुसार यह पार्क दिल्ली एन सी आर की लगभग सात दशमलव जीरो सात प्रतिशत ऑक्सीजन आवश्यकताओं की आपूर्ति करता है। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में गुरुग्राम नगर निगम ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस तक के लिए अरावली जैव विविधता पार्क की पारिस्थितिकी बहाली और संरक्षण हेतु हीरो मोटो कॉर्प लिमिटेड के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। यह पार्क एक बड़े कार्बन सिंक सिंक का कार्य करता है और विभिन्न अध्ययनों को संचालित करने का एक समृद्ध स्रोत भी है। ओ सी ओ ई सी एम के बारे में जान लीजिए। ओ ई सी एम का पूर्ण रूप है अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय।
और आप देखेंगे other effective area based conservation measures O E C M, यह उन क्षेत्रों हेतु एक संरक्षण दर्जा है जो संरक्षित क्षेत्रों के बाहर प्रभावी रूप से जैव विविधता के स्थायी स्थान संरक्षण में सफल रहते हैं। नवंबर दो हज़ार अठारह में जैव विविधता पर अभी समय के पक्षकारों के चौदहवें सम्मेलन में ओ ई सी डी की निम्नलिखित परिभाषा को अंगीकृत किया गया था। और आप देखेंगे संरक्षित क्षेत्र से पृथक एक ऐसा भौगोलिक रूप से परिभाषित क्षेत्र है जो जैव विविधता के यथास्थान संरक्षण हेतु सकारात्मक और दीर्घकालिक परिणाम प्राप्त करने के तरीकों से शासित और प्रबंधित है, शासित और प्रबंधित है। अब बात कर लेते हैं भारत नए भारतीय जो रामसर स्थल हैं, इनसे भी आप लोगों को मालूम होगा कि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या है क्वेश्चंस इससे भी पूछे जाते हैं। दो फरवरी दो हज़ार बाईस को विश्व आर्द्रभूमि दिवस के अवसर पर भारत की दो नई आर्द्रभूमियों को अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमियों की सूची में शामिल किया गया है, जाने की घोषणा की गई है। इसमें आप देखेंगे कि दो ये आर्द्रभूमि है, खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य और बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। इस प्रकार भारत में रामसर स्थलों की कुल संख्या बढ़कर उनचास हो गई, उनचास, जो दक्षिण एशिया में सर्वाधिक है। भारत में इन उनचास रामसर स्थलों के अंतर्गत कुल, ये आप देख रहे हैं, दस लाख तिरानवे हजार छह सौ छत्तीस हेक्टेयर क्षेत्र आच्छादित है। खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य मीठे पानी की आर्द्रभूमि है। यह जामनगर जिला गुजरात में कच्छ की खाड़ी के तट पर आपको देखने को मिलेगा। और बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर में जिले में देखने को मिलेगा। यह पूर्वी उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक बाढ़ मैदानी मैदान आर्द्रभूमि है। और इस प्रकार अब उत्तर प्रदेश में रामसर स्थलों की संख्या दस हो गई है। आठ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को जारी विज्ञप्ति के अनुसार भारत की हैदरपुर आर्द्रभूमि को अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि की सूची में शामिल किया गया। यह मानव निर्मित आर्द्रभूमि उत्तर प्रदेश के बिजनौर और मुजफ्फरनगर में जिले में देखने को मिलेगी। गंगा नदी के बाढ़ के मैदान पर मध्य गंगा बैराज के निर्माण के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में इस आर्द्रभूमि का निर्माण हुआ था। ऐसे इसके पूर्व चौदह अगस्त उन्नीस सौ बानवे को चौदह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को भारत ने चार नई आर्द्रभूमि को अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि के रूप में निर्दिष्ट किया था। नौ निर्दिष्ट चार रामसर स्थलों में गुजरात के दो वघवाना वधवाना आर्द्रभूमि और थौल झील वन्यजीव अभ्यारण्य, हरियाणा के दो भिंडवास वन्यजीव अभ्यारण्य, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान शामिल थे। वधवाना वन आर्द्रभूमि गुजरात के वडोदरा जिले की डभोई डभोई तहसील में स्थित है और सौ वर्षों से अधिक पुरानी इस मानव निर्मित आर्द्रभूमि का निर्माण उन्नीस सौ नौ दस में तत्कालीन बड़ौदा राज्य के शासक सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड ने करवाया था। थौल झील वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात के मेहसाना जिले में स्थित है। थौल झील मानव निर्मित उथले जल की एक छोटी झील है जिसमें नर्मदा नदी के साथ साथ वर्षा के माध्यम से जल एकत्रित होता है। उन्नीस सौ बारह में सिंचाई के उद्देश्य से निर्मित इस झील को उन्नीस सौ अट्ठासी में वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था। भिंडवास वन्यजीव अभ्यारण्य मानव निर्मित मीठे पानी की आर्द्रभूमि है।
और आप देखेंगे यह हरियाणा में स्थित सबसे बड़ी आर्द्रभूमि है। यह हरियाणा के झज्जर जिले में देखने को मिलेगी। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के गुरुग्राम जिले में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? गुरुग्राम जिले में। अब बात करते हैं सत्यमंगलम बाघ अभ्यारण्य को टी एक्स टू अवार्ड। ये क्या होता है अवार्ड? ये आप देखेंगे पच्चीस जनवरी दो हज़ार बाईस को जारी विज्ञप्ति के अनुसार भारत के सत्यमंगलम बाघ अभ्यारण्य को प्रतिष्ठित टी एक्स टू अवार्ड दो हज़ार इक्कीस प्रदान किया गया। इसके अतिरिक्त बर्दिया नेशनल पार्क नेपाल को भी टी एक्स टू अवार्ड दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया गया है। इन दोनों ही स्थलों को वर्ष दो हज़ार दस की तुलना में बाघों की आबादी में दोगुनी वृद्धि करने हेतु पुरस्कृत किया गया है। नेपाल स्थित खाटा वन संरक्षण क्षेत्र को बाघ संरक्षण उत्कृष्टता अवार्ड दो हज़ार इक्कीस से भी सम्मानित किया गया है। सतमंगलम बाघ अभ्यारण्य तमिलनाडु के ईरोड जिले में आपको देखने को मिलेगा। दो हज़ार तेरह में बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया था इसे। यह अभ्यारण्य चौदह सौ आठ यानी कि एक हज़ार चार सौ आठ दशमलव चार सौ पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। यह अभ्यारण्य नीलगिरी जैवमंडल भूदृश्य का अंग है, जहां विश्व में बाघों की आबादी सबसे बड़ी आबादी पाई जाती है। दो हज़ार ग्यारह में इस बाघ अभ्यारण्य में मात्र पच्चीस बाघ ही थे, लेकिन वर्तमान में यहाँ बाघों की संख्या बढ़कर अस्सी तक पहुंच गई है। सबसे ज़्यादा आप लोग बताइए, सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में है? उस राज्य को उस किसी नाम से भी जानते हैं आप लोग, बताइए। T X two award, T X two award बाघ संरक्षण अवार्ड निम्न संगठनों कार्यक्रमों की भागीदारी में प्रदान किया जाता है। C A T S, convention conservation assured और tiger standard, fauna and flora international, global tiger forum, I U C N एकीकृत बाघ आवास संरक्षण कार्यक्रम और Panthera, U N D P lions share, वन्यजीव संरक्षण सोसाइटी और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की टाइगर अलाइव पहल। तो ये भी याद रखिएगा। अभी हाल ही में आपने देखा होगा दो हज़ार इक्कीस की भारत वन स्थिति रिपोर्ट आई हुई है। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे सौ परसेंट। आप देखिए एक ना एक क्वेश्चन आता रहता है हर एग्जाम में, सौ परसेंट। कभी कभी आप देखिए कहना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन कुछ सालों के अगर क्वेश्चंस उठा के देखें ना तो तरह तरह की परीक्षाओं में हर साल आप देख रहे हैं क्वेश्चन आ रहा है ऐसे। भारत की सौ पर सौ भारत की सत्रहवीं वन स्थिति रिपोर्ट ये तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस को जारी की गई है। देश के का कुल वन और वृक्ष आच्छादित क्षेत्र आठ कितना आठ लाख नौ हजार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव बासठ परसेंट है। कितना? चौबीस दशमलव बासठ परसेंट है। और देश के कुल देश में कुल वनावरण सात लाख तेरह हजार सात सौ उन्यासी नवासी वर्ग किलोमीटर है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत है। और आप देखेंगे जो इंडिया जो वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस है, भारत में कुल वृक्षारोपण पंचानवे हज़ार सात सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर में है।
ये छोटे छोटे पॉइंट हैं, नहीं परसेंट में ज़्यादा याद रखिए, परसेंट में पूछा जाता है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार देश के इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत भाग पर वनावरण और दो दशमलव इक्यानवे प्रतिशत भाग पर वृक्षारोपण है। कुल टोटल मिलाकर चौबीस दशमलव बासठ प्रतिशत हो गया। भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के अनुसार भारत के राज्यों में सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम है, चौरासी दशमलव तिरपन प्रतिशत। एक क्वेश्चन भी पूछ लिया है। जिसके बाद अरुणाचल प्रदेश का नंबर आता है उन्यासी दशमलव तैंतीस प्रतिशत, मेघालय छिहत्तर परसेंट, तो मिजोरम पहले पर है। और I I S F R report दो हज़ार उन्नीस की तुलना में I S F R दो हज़ार इक्कीस में देश में वनावरण पंद्रह सौ चालीस वर्ग किलोमीटर, वृक्षारोपण में सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर, कुल वनावरण और वृक्षारोपण में दो हज़ार दो सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है। अच्छी बात है। दो हज़ार उन्नीस की तुलना में दो हज़ार इक्कीस में वनावरण वृद्धि दृष्टि से पांच राज्य, आंध्र प्रदेश में आप देखेंगे छह सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर की वृद्धि देखी गई है, तेलंगाना में छह सौ बत्तीस और उड़ीसा में पाँच सौ सैंतीस और कर्नाटक में एक सौ पचपन और झारखंड में एक सौ दस। इस रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण वाले राज्य मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र। तो ये क्षेत्रफल में कह रहा है, वो प्रतिशत में था, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस की रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश में वनावरण ये आप देखेंगे चौदह हज़ार आठ सौ सत्रह दशमलव नवासी वर्ग किलोमीटर है। भौगोलिक क्षेत्रफल का क्षेत्र का आप देखेंगे छः दशमलव पंद्रह प्रतिशत। और दो हज़ार उन्नीस की तुलना में I S F R दो हज़ार इक्कीस में उत्तर प्रदेश के वनावरण में बारह वर्ग किलोमीटर जीरो दशमलव जीरो आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल वृक्षारोपण सात हज़ार चार सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। दो हज़ार इक्कीस के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल वनावरण और वृक्षारोपण क्षेत्रफल ये बाईस हज़ार दो सौ अड़तीस दशमलव नवासी वर्ग किलोमीटर है। और इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में न्यूनतम वनावरण प्रतिशत वाली क्रमशः भदोही जीरो दशमलव सैंतीस परसेंट, मैनपुरी जीरो दशमलव उनचास परसेंट, देवरिया सबसे बुरी स्थिति इन्हीं की है तीनों की जीरो दशमलव साठ परसेंट। इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वनावरण वाले तीन जिले सोनभद्र पैंतीस दशमलव उनतीस, चंदौली और फिर उसके बाद चित्रकूट का नंबर आता है। सबसे कम भदोही और सबसे ज़्यादा सोनभद्र। दो हज़ार इक्कीस की रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक वनावरण वाले जिले सोनभद्र, खीरी, मिर्जापुर है। तो क्षेत्रफल में और प्रतिशत में आप देखिए दोनों में कौन है, सोनभद्र ऊपर है। दो हज़ार इक्कीस के अनुसार सत्रह राज्यों के केंद्रशासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्रफल का तैंतीस परसेंट से अधिक क्षेत्रफल वन आच्छादित है। पांच लक्षद्वीप, मिजोरम, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय राज्य के केंद्रशासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का पचहत्तर परसेंट से अधिक क्षेत्रफल वन आच्छादित है। तो अगर स्वच्छ वायु ले, ऑक्सीजन लेनी है तो आप इन्हीं राज्यों में जाइए, ठीक है। देश में कुल मैंग्रोव क्षेत्रफल चार हज़ार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर यानी कि जीरो दशमलव पंद्रह प्रतिशत है। देश में सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित राज्य पश्चिम बंगाल, देश के कुल मैंग्रोव का यहाँ देख बयालीस दशमलव पैंतीस परसेंट देखने को मिलेगी।
I S F R दो हज़ार उन्नीस की तुलना में I S F R दो हज़ार इक्कीस में देश के मैंग्रोव आवरण में सत्रह परसेंट सत्रह वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है, जीरो दशमलव चौंतीस परसेंट। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं, छोटी बातें हैं लेकिन मोटी बातें हैं, और मोटी बातों से महत्वपूर्ण ये है कि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वन क्षेत्र शीर्ष दस देश वैश्विक वन संसाधन आकलन के हिसाब से ये रिपोर्ट है। रूस आप देख लीजिए टॉप पर है, आठ लाख कितना आठ लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ बारह वैश्विक वन क्षेत्रफल का बीस परसेंट है और देश के भौगोलिक क्षेत्रफल का उनचास दशमलव आठ परसेंट है। ब्राजील दूसरे नंबर पर है, कनाडा तीसरे, अमेरिका चौथे, चीन पांचवें, ऑस्ट्रेलिया छठवें, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य सातवें। ये आंकड़े आप लोगों को याद रखना है, तो आपके पास अगर क्षमता है तो रख लीजिए पूरे, मैं तो कहता हूँ। इंडोनेशिया नौवे, पेरू दसवें, नौवे, इंडोनेशिया आठवें, पेरू नौवे और इंडो इंडिया दसवें, बहत्तर हज़ार एक सौ साठ, समझ रहे हैं? तो ये आप लोग याद रखिएगा। का काजूवेली आर्द्रभूमि तमिलनाडु का सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य, ये आप देखेंगे कि दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में तमिलनाडु सरकार द्वारा काजूवेली आर्द्रभूमि को राज्य का सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। इसकी घोषणा तमिलनाडु के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा की गई है। काजूवेली वैली आर्द्रभूमि आर्द्रभूमि को पक्षी अभ्यारण्य घोषित करने हेतु अधिसूचना वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा अठारह एक के तहत जारी की गई है। यह आर्द्रभूमि तमिलनाडु के वेल्लुपुरम जिले के वनूर और मरक्कमनम तालुका में स्थित है और वनूर और मरक्कम तालुका में के पाँच हज़ार एक सौ इक्यावन दशमलव साठ हेक्टेयर संयुक्त क्षेत्र को पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है। यह अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि है। यह तमिलनाडु के पूर्वी तट पर बंगाल की खाड़ी के निकट देखने को मिलेगा। इस आर्द्रभूमि को पुलिकट झील के बाद दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील के रूप में जाना जाता है। यह आर्द्रभूमि काली पूंछ वाली चनचुकी, यूरेशियन कालियो और सफ़ेद सारस आदि मध्य एशिया एवं साइबेरिया जैसे ठंडे उप आर्कटिक क्षेत्रों के प्रवासी पक्षियों के लिए आहार स्थल है। नए वैश्विक वायु गुणवत्ता दिशा निर्देश क्या कहा जा रहा है इनमें? बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नए वायु गुणवत्ता दिशा निर्देश जारी किए हैं। इन दिशा निर्देशों के छह प्रमुख वायु प्रदूषक ozone, nitrogen oxide, sulphur oxide dioxide, carbon monoxide, P M two point five और पी एम टेन के लिए अधिक कठोर मानक की घोषणा की गई है। ये दिशा निर्देश प्रमुख वायु प्रदूषक के स्तरों में कटौती के माध्यम से मनुष्य के स्वास्थ्य की रक्षा के लिए नए वायु गुणवत्ता मानकों की सिफारिश करते हैं। डब्ल्यू एच ओ के नए मानक स्तर देख लीजिए, P M two point five का वार्षिक औसत ये आप देखेंगे पाँच म्यू जी प्रति घन मीटर में है। पी एम टेन का वार्षिक औसत पंद्रह म्यू ग्राम पर आप देखें पर एक तरह से प्रति घन मीटर में है। नाइट्रोजन ऑक्साइड का वार्षिक औसत ये दस म्यू घन प्रति मीटर में है। सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड में आप देखिए दैनिक औसत ये चालीस म्यू ग्राम प्रति घन मीटर में है। कार्बन मोनोऑक्साइड का हो गया, ये ओजोन का हो गया। वायु में भारत में वायु की गुणवत्ता के स्तर को मापने के लिए राष्ट्रीय परिवेशी वायु गुणवत्ता मानक को निर्धारित किया गया है। स्मॉग टावर एक अभी चर्चा में रहता है। सात सितंबर दो हज़ार इक्कीस को नीले आकाश हेतु स्वच्छ वायु के दूसरे अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने आनंद विहार नई दिल्ली में भारत के पहले क्रियाशील स्मॉग टावर का उद्घाटन किया है। नीले आकाश हेतु स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस दो हज़ार इक्कीस का विषय स्वस्थ वायु स्वस्थ ग्रह। और आप सभी को मालूम होगा कि दिल्ली में सांस लेना दुश्वार हो जाता है कभी कभी। स्मॉग टावर एक संरचना जिसे एयर प्यूरीफायर के रूप में वायु प्रदूषण को कम करने हेतु निर्मित किया गया है। आनंद विहार स्थित बीस मीटर से अधिक ऊंचाई वाले स्मॉग टावर डाउन ड्राफ्ट प्रकार का है, अर्थात प्रदूषित हवा टावर के ऊपरी भाग से प्रवेश करती है और निचले भाग से साफ हवा बाहर आती है। टावर का निर्माण परियोजना प्रबंधन सलाहकार के रूप में N B C C India limited के साथ टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड द्वारा किया गया है। इसी अवसर पर राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के अंतर्गत गैर प्राप्ति शहरों में वायु प्रदूषित प्रदूषण के नियमन के लिए प्रण नामक पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। और याद रहे, उत्तर प्रदेश का पहला स्मॉग टावर नवंबर दो हज़ार इक्कीस में नोएडा में स्थापित किया गया था। और अन्य स्मॉग टावर में देखें तो सितंबर सात सितंबर दो हज़ार इक्कीस को केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया। तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को स्मॉग टावर का उद्घाटन कॉर्नॉट पैलेस नई दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा भी किया गया था। किनके द्वारा? अरविंद केजरीवाल साहब के द्वारा। पराग कैलेंडर ए छः सितंबर दो हज़ार इक्कीस को Post Graduate Institute of Medical Education and Research और पंजाब विश्वविद्यालय ने चंडीगढ़ के लिए एक पराग कैलेंडर विकसित किया है। यह भारत के किसी शहर के लिए अपनी तरह का प्रथम प्रयास है। पराग कैलेंडर को लगभग दो वर्षों तक हवाई वायुजनित पराग और उसके मौसमी बदलाव का अध्ययन करने के लिए के बाद बनाया गया है। पराग कैलेंडर के एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में मौजूद हवाई वायुजनित पराग कणों के समय गतिशीलता का प्रतिनिधित्व करती है। परागकण नर जैविक संरचना होती है जिसमें निषेचन में प्रमुख भूमिका होती है, किंतु श्वसन के समय शरीर के अंदर प्रवेश कर एलर्जी का कारण बनते हैं। किसका? एलर्जी का। अब देखिए प्रथम डुगोंग संरक्षण रिजर्व तीन सितंबर दो हज़ार इक्कीस को तमिलनाडु सरकार ने देश में पहले डुगोंग संरक्षण रिजर्व की स्थापना की घोषणा की थी। और इस डुगोंग संरक्षण केंद्र का क्षेत्रफल पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है। आदि रामपट्टिनम ने से आमापट्टिनम तक पाक की खाड़ी तथा मन्नार की खाड़ी के मरीन क्षेत्र में विस्तारित रहेगा। और भारतीय वन्य जीव संस्थान के अनुसार डो डुगोंग भारत में मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी और कच्छ की खाड़ी तथा अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं। और डुगोंग अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आई you C N द्वारा जारी की जाने वाली लाल सूची में सुवेद ए श्रेणी के अंतर्गत शामिल है। और आप देखेंगे कि डुगोंग एक स्तनपायी जलीय जीव है जिसे समुद्री गाय के रूप में भी जाना जाता है। और प्रतिवर्ष विश्व डुगोंग दिवस अट्ठाईस मई को मनाया जाता है। कब? अट्ठाईस मई को। तो ये भी याद रखिएगा। सीसा युक्त पेट्रोल से वैश्विक मुक्ति, इसमें क्या कहा जा रहा है? तीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को बीस वर्ष के चल चले लंबे अभियान के पश्चात संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने विश्व को सीसा मुक्त युक्त पेट्रोल से मुक्त घोषित किया है। और जुलाई दो हज़ार इक्कीस में अल्जीरिया सीसा युक्त पेट्रोल के प्रयोग की समाप्ति की घोषणा करने वाला अंतिम देश बना है। और सीसा युक्त पेट्रोल के प्रयोग की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ बाईस में हुई थी। और आप देखेंगे कि उन्नीस सौ सत्तर तक संपूर्ण विश्व सीसा युक्त पेट्रोल का प्रयोग कर रहा है। दो हज़ार दो में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने विभिन्न देशों की सरकारों, पर्यावरण कार्यकर्ताओं एवं सभी हितधारकों की भागीदारी के साथ विश्व भर में सीसा युक्त पेट्रोल के विरुद्ध स्वच्छ ईंधन एवं वाहन अभियान प्रारंभ किया है। और रमप्पा मंदिर तथा धौलावीरा को विश्व धरोहर स्थल घोषित किए गए हैं। इनके बारे में भी एक कुछ पॉइंट आप लोगों को याद रखना चाहिए। यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति ने की चवालीसवीं वार्षिक बैठक सोलह सोलह से इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के मध्य चीन के मध्य चीन के चीन में हुई है और चीन के फुजोऊ में संपन्न हुई है। और याद रहे, विश्व धरोहर समिति की इस बैठक में विश्व भर के चौंतीस नए स्थलों को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है और इन स्थलों में उनतीस सांस्कृतिक, पांच प्राकृतिक स्थल सम्मिलित हैं। और इन नए स्थलों को शामिल करने के बाद विश्व के एक सौ सड़सठ देशों में विश्व धरोहर स्थलों की कुल संख्या बढ़कर एक एक हजार एक सौ चौवन हो गई है, जिसमें आप देखेंगे आठ सौ संतानवे सांस्कृतिक स्थल, दो सौ अठारह प्राकृतिक स्थल और उनतालीस मिश्रित स्थल के रूप में शामिल हैं। और याद रहे, इस बैठक में ब्रिटेन की लिवरपूल मैरीटाइम मार्केटाइल सिटी विश्व धरोहर स्थल का दर्जा छीन लिया गया है इससे। और याद रहे, उसे दो हज़ार चार में विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। कब? दो हज़ार चार में। और इसी के साथ यह विश्व धरोहर स्थल का दर्जा खोने वाला विश्व का तीसरा स्थान बन गया है। ऐसे दो अन्य स्थल जर्मनी के ड्रेसडेन स्थित एल्बा घाटी और ओमान की अरेबियन ऑरिक्स सेंचुरी सेंचुरी थी। और विश्व धरोहर समिति की चवालीसवीं बैठक के दौरान भारत के दो नए स्थलों रमप्पा तेलंगाना में और सेंधव स्थल धौलावीरा गुजरात को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा मिला है। रमप्पा मंदिर को भारत का उनतालीसवां और धौलावीरा को चालीसवां विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। इसी के साथ भारत ने विश्व धरोहर स्थल शिलालेखों के सुपर चालीस क्लब में भी अपनी जगह बनाई है। भारत के कुल चालीस स्थलों में बत्तीस स्थल स्थल सांस्कृतिक, सात आपकी सांस्कृतिक प्राकृतिक और एक स्थल मिश्रित श्रेणी में शामिल है। टोटल मिलाकर आप देखेंगे कितना, चालीस हो गए, ठीक है। और सुपर चालीस क्लब ऐसे देशों का समूह है जिसके जिसमें कम से कम चालीस स्थल यूनेस्को की इस प्रतिष्ठित सूची में शामिल हैं। इटली में अंठावन, फ्रांस में उनचास, जर्मनी में इक्यावन और स्पेन में उनचास, चीन में छप्पन ही ऐसे देश हैं जो सुपर चालीस क्लब में शामिल हैं। काकतीय रुद्रेश्वर रमप्पा मंदिर तेलंगाना राज्य के मुलुगु जिले के पालमपेट गांव में अवस्थित है। काकतीय राजवंश की शिल्प कौशल का कौशल का यह अद्वितीय उदाहरण है। इस मंदिर का निर्माण आप देखेंगे बारह सौ तेरह में काकतीय शासक गणपति देव के एक सेनापति रेचारला रुद्र द्वारा करवाया गया था। और चालीस वर्षों तक इस मंदिर के निर्माण में लगे रहे मुख्य मूर्तिकार रमापा के नाम पर इसका नाम रमप्पा मंदिर रखा गया। और यहाँ के स्थापित देवता रामलिंगेश्वर स्वामी हैं और इसे रामलिंगेश्वर स्वामी मंदिर भी आप लोग जानते हैं। शिव मंदिर होने के कारण इसे रुद्रेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। मार्को पोलो पोलो द्वारा इस मंदिर को दक्कन के मध्ययुगीन मंदिरों की आकाशगंगा का सबसे चमकीला तारा भी कहा गया है। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को गुजरात के कच्छ जिले में स्थित धौलावीरा एक हड़प्पाकालीन शहर को विश्व धरोहर विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। और विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल होने वाला यह सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी भारत का पहला स्थल है। पाकिस्तान स्थित मोहनजोदड़ो प्रथम हड़प्पाई स्थल है जिसे वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। और याद रहे यह सिंधु सभ्यता का पांचवा सबसे बड़ा नगर है। भारत में केवल हरियाणा का राखीगढ़ी और पाकिस्तान में मोहनजोदड़ो, हड़प्पा एवं गनवारीवाल ही ऐसे हड़प्पा हड़प्पाकालीन स्थल हैं जो धौलावीरा से बड़े हैं। और याद रहे धौलावीरा की खोज उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पूर्व महानिदेशक जगतपति जोशी ने की थी। और यह कच्छ के महान रण में स्थित तथा कर्क रेखा से होकर गुजरती है। गुजरात में स्थित अन्य विश्व धरोहर स्थल अहमदाबाद अहमदाबाद का ऐतिहासिक शहर चंपानेर, पावागढ़ पुरातत्व पार्क, रानी की बाव। विश्व धरोहर समिति की चवालीसवीं बैठक के दौरान दौरान ही रोमानिया के रोसिया मोन्टाना माइनिंग लैंडस्केप को विश्व धरोहर सूची के साथ साथ संकटग्रस्त वैश्विक धरोहर की सूची में भी शामिल किया गया है। और वर्तमान में संकटग्रस्त वैश्विक धरोहरों की धरोहरों की सूची में कुल आप देखेंगे बावन बावन स्थल शामिल हैं। कितने? बावन स्थल शामिल हैं। फिर आप देखेंगे चौदह बाघ अभ्यारण्यों को सी ए टी एस की मान्यता। उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार उत्कृष्ट बाघ संरक्षण प्रयासों हेतु भारत के चवालीस बाघ अभ्यारण्यों को सी ए टी एस की मान्यता प्रदान की गई है। भारत के जिन चौदह बाघ अभ्यारण्यों को सी ए टी एस की मान्यता प्राप्त की गई है उन, उनका उन्हें देख लीजिए, नीचे दी गए हैं। ये बाघ बाघ अभ्यारण्य हो गए, राज्य हो गए। मानस, काजीरंगा, औरंग ये असम के हैं। सतपुड़ा, कान्हा, पन्ना मध्य प्रदेश के, पेंच महाराष्ट्र का है, वाल्मीकि बिहार का है, दुधवा आपका उत्तर प्रदेश का है, सुंदरबन पश्चिम बंगाल का है, परम्बिकुलम एक केरल का है, मुदुमलाई ए अन्नामलाई एक तमिलनाडु के हैं, बांदीपुर एक कर्नाटक के हैं। और ये भी पूछ लेता है कि कहाँ है, समझ रहे हैं। इन चौदह बाघ अभ्यारण्यों से पूर्व भारत के तीन अन्य स्थल को भी सी ए टी एस की मान्यता प्राप्त हो चुकी है। ये तीन है लैंसडाउन वन विभाग प्रभाग ये उत्तराखंड का, रामनगर वन प्रभाग ये उत्तराखंड का है। कहाँ का है? उत्तराखंड का है, इसे भी याद रखिएगा। और चौबीस परगना दक्षिण वन विभाग ये पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा। और याद रहे नेपाल की चितवन राष्ट्रीय उद्यान, सिकोती अन्य अलेन राष्ट्रीय उद्यान रूस को भी सी ए टी एस की मान्यता प्राप्त है। चौदह तेरह टाइगर रेंज टाइगर रेंज देश Bharat, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Vietnam, Myanmar, Laos, Cambodia, Thailand, Malaysia, Indonesia, चीन और रूस हैं।
भारत भी शामिल है। सी ए टी एस ए आप देखें कंजर्वेशन एसॉर्ड टाइगर स्टैंडर्ड, बाघ संरक्षण में संलग्न किसी क्षेत्र स्थल के लिए एक स्वैच्छिक एवं स्वतंत्र योजना है। वास्तव में यही एक ऐसा वैश्विक रूप से स्वीकार संरक्षण साधन है जो बाघों के प्रबंधन के लिए सर्वश्रेष्ठ मानक निर्धारित करता है। W W F World Wide Fund for Nature के बाघ एवं संरक्षण क्षेत्र विशेषज्ञों द्वारा इसे विकसित किया गया है और यह योजना तेरह टाइगर रेंजों देशों के बाघ संरक्षण क्षेत्रों में प्रबंधन की प्रभाव प्रभावकारिता में सुधार हेतु उत्तरदायी व्यक्तियों को प्रोत्साहन प्रदान करती है। सी ए टी एस की को आधिकारिक रूप से वर्ष दो हज़ार तेरह में लॉन्च किया गया था और बाघ संरक्षण क्षेत्र के प्रभावी प्रबंधन हेतु इसे सात स्तंभों और सत्रह तत्वों में व्यवस्थित किया गया है। सी ए टी एस वर्ष दो हज़ार बाईस दो हज़ार बाईस तक जंगली बाघों की संख्या को दोगुना दोगुनी करने के वैश्विक लक्ष्य टी इंटू टू का एक महत्वपूर्ण अंग है। वर्तमान में तेरह में से आप देखेंगे सात टाइगर रिजर्व देशों बांग्लादेश, भूटान, चीन और भारत, मलेशिया, नेपाल, रूस द्वारा योजना को कार्यान्वित किया जा रहा है। अब देखेंगे देश का इक्यावन बाघ अभ्यारण्य बना है। कौन बना है? एक अठा आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस को तमिलनाडु सरकार ने राज्य के पांचवें बाघ अभ्यारण्य की स्थापना हेतु अधिसूचना जारी की। इस बाघ अभ्यारण्य का नाम श्री विल्ली विल्ली पुथूर मेगामलाई है। यह देश का इक्यावनवां बाघ अभ्यारण्य है। श्री will Villi Puthur सफेद विशाल गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य और मेगामलाई वन्यजीव अभ्यारण्य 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 के ए एक लाख एक हजार छः सौ संतावन दशमलव तेरह हेक्टर क्षेत्र को सम्मिलित कर इस बाघ अभ्यारण्य का सृजन किया गया है। याद रहे दो हज़ार सोलह में अरुणाचल प्रदेश सरकार ने अधिसूचना जारी कर कमलांग वन्यजीव अभ्यारण्य को बाघ अभ्यारण्य का दर्जा प्रदान किया था, जिसे भारत का पचासवां अभ्यारण्य था वो। और श्री विल्ली पुथूर मेगा मलाई बाघ अभ्यारण्य ये लगभग आप देखें आंतरिक क्षेत्र इसका छः सौ इकतालीस दशमलव छियासी वर्ग किलोमीटर, बफर क्षेत्र आप देखेंगे तीन सौ चौहत्तर दशमलव सत्तर वर्ग किलोमीटर और लगभग आप देखेंगे आपका एक हज़ार सोलह दशमलव पाँच हज़ार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तमिलनाडु में स्थित बाघ अभ्यारण्य और भी हैं। सत्रहवां बना था कलक्कड़ मुंडन थोरई, ये दो हज़ार सात की बात है। इसका कुल क्षेत्रफल देखें तो सोलह सौ एक दशमलव चौवन वर्ग किलोमीटर है। उनतीसवां अन्नामलाई दो हज़ार सात में, छत्तीसवां मुदुमलाई ये दो हज़ार सात में, ये बयालीसवां सत्यमंगलम ये दो हज़ार तेरह में, इक्यावनवां श्री विल्ली पुथुर मेगा मलाई दो हज़ार इक्कीस में बना है। नवीनतम बाघ गणना के अनुसार दो हज़ार अठारह में भारत में बाघों की संख्या उनतीस सौ सड़सठ थी और भारत में बाघों की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस दर्ज की गई थी। आप लोगों से पीछे क्वेश्चंस भी पूछा था, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं ना आप लोग मध्य प्रदेश को। सर्वाधिक बाघ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में है, जिनकी संख्या छः है।
तो ये भी याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। चलिए अब रक्षा विज्ञान में देखते हैं आखिर क्या क्या हुआ दो हज़ार इक्कीस बाईस के समय। तो सबसे पहले गगन उड़ान देखिए परीक्षण। ये अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण द्वारा गगन प्रणाली का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया गया है। यह उड़ान परीक्षण किशनगढ़ हवाई अड्डे राजस्थान से किया गया है। यह सफल परीक्षण भारतीय नागरिक उड्डयन के इतिहास में एयर नेविगेशन सर्विसेज के क्षेत्र में एक बड़ी उपलब्धि है। भारत ऐसी सफलता प्राप्त करने वाला एशिया प्रशांत का पहला देश बन गया है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने यह उपलब्धि गगन आधारित एल पी वी जी प्रक्रियाओं का उपयोग करके प्राप्त की है। और आप देखेंगे कि इंडिगो स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने करके विमान उतारने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई है। इंडिगो ने सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार बाईस को गगन का उपयोग करके ए टी आर बहत्तर विमान को किशनगढ़ हवाई किशनगढ़ हवाई अड्डे पर लैंड कराया था। गगन एक भारतीय उपग्रह आधारित संवर्धन प्रणाली है और इसे ए आई और इसरो ने संयुक्त रूप से विकसित किया है। यह भूमध्य रेखीय क्षेत्र में भारत एवं पड़ोसी देशों के लिए निर्मित अपनी तरह की पहली प्रणाली है और वर्तमान में विश्व में केवल चार उपग्रह आधारित संवर्धन प्रणालियां हैं। गगन भारत में, वास ए अमेरिका में, इग्नोस यूरोप में, M S S S A S Japan में। तो ये भी याद रखिएगा, भारत इसमें शामिल हो गया है, अच्छी बात है, उपलब्धि है। ऊर्जा प्रवाह बाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस को भारतीय तटरक्षक पोत ऊर्जा प्रवाह को तटरक्षक बल में शामिल किया गया है। किसमें? तटरक्षक बल में। और इसमें आप देखेंगे यह पोत तटरक्षक जिला मुख्यालय चार केरल और माहे के संचालन कमान के अधीन होगा। ऊर्जा प्रवाह एक दशमलव पचासी मीटर ड्राफ्ट के साथ छत्तीस दशमलव छियानवे मीटर लंबा है। यह पोत पचास टन पोत ईंधन और दस टन विमानन ईंधन वहन वहन करने में सक्षम है। Medium range surface to air missile तीस मार्च दो हज़ार बाईस को एम आर एस ए एम के सैन्य संस्करण ने पुनः अपनी प्रभावशीलता साबित कर दी है। उड़ीसा के चांदीपुर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज से हुए परीक्षण में इस मिसाइल ने उच्च गति के हवाई लक्ष्यों को सीधे आघात कर ध्वस्त कर दिया है। उड़ान परीक्षणों के समापन के पश्चात अब इस मिसाइल का विकासात्मक चरण पूरा हो गया है। इससे पूर्व सत्ताईस मार्च दो हज़ार बाईस को भी इस मिसाइल प्रणाली का दो बार सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। भारतीय थल सेना द्वारा प्रयोग की जाने वाली M R S A M missile के संस्करण का विकास संयुक्त रूप से डी आर डी ओ तथा इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के द्वारा किया गया है। और नौ सितंबर दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने भारतीय वायुसेना को मध्यम दूरी की सतह से सत, हवा में सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली की पहली इकाई वायुसेना स्टेशन जैसलमेर राजस्थान को सौंपी थी। और इस मिसाइल प्रणाली का विकास रक्षा अनुसंधान तथा विकास संगठन और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के संयुक्त प्रयास से किया गया है। चार दशमलव पाँच मीटर लंबी दो मैक गति वाली यह मिसाइल सत्तर किलोमीटर के परास में एक साथ अनेक लक्ष्यों को निशाना बना सकती है।
हमें भी रक्षा पर आप देखते हैं ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि चाइना जैसे, पाकिस्तान जैसे, अफगानिस्तान जैसे पड़ोसी हो देना ही होगा। हंस एन एन जी नई पीढ़ी का प्रशिक्षण विमान उन्नीस फरवरी उन्नीस फरवरी से पाँच मार्च दो हज़ार बाईस के मध्य भारत के प्रथम स्वदेशी उड़ान परीक्षण विमान हंस एन जी के समुद्री परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न हुआ है। यह परीक्षण पुदुचेरी में किए गए हैं और इस प्रकार इस विमान में डी जी सी ए द्वारा टाइप प्रमाणन की दिशा में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि अर्जित की है। और इसके पूर्व तीन दिसंबर सितंबर दो हज़ार इक्कीस को हंस एन जी विमान की प्रथम उड़ान सफलतापूर्वक संपन्न हुई है। बेंगलोर स्थित हाल एयरपोर्ट से उड़ान भरने के उपरांत विमान ने अस्सी नॉट की गति से चार हज़ार फीट की ऊंचाई प्राप्त की है। और इस विमान का विकास सी एस I R की एक संगठक प्रयोगशाला सी एस I R राष्ट्रीय वांतरिक्ष प्रयोगशाला प्रयोगशाला बेंगलोर द्वारा किया गया है। हंस एन जी एक दो सीटों वाला प्रशिक्षक विमान है। हंस एन जी हंस प्रशिक्षक विमान का उन्नत संस्करण है और हंस विमान की प्रथम उड़ान उन्नीस सौ तिरानवे में संपन्न हुई थी। हंस एन जी की अद्वितीय विशेषज्ञता विशेषताओं में से एक आरामदायक केबिन के साथ गिलास कॉकपिट शामिल है आपका कॉकपिट, ठीक है। भारत में ड्रोन आयात पर प्रतिबंध। ये नौ फरवरी दो हज़ार बाईस को केंद्र सरकार ने भारत में ड्रोन के आयात पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन विदेशी विदेश व्यापार महानिदेशालय ने यह आदेश जारी किया है। इस कदम का उद्देश्य ड्रोन के घरेलू निर्माण को बढ़ावा देना है। अब जो काम हम लोग घर कर सकते हैं वो बाहर से लोगों को बाहर की चीज़ों को मंगाने की जरूरत क्या है, हम लोग आत्मनिर्भर की ओर ध्यान दे रहे हैं ना। इस अधिसूचना के तहत C B U come completely build up S K D semi आप देखेंगे नॉक्ड डाउन या C K D completely knocked down रूपों में किसी भी ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। हालांकि निम्न संस्थानों निर्माताओं को C B U, S K D और सी के डी प्रारूप में ड्रोन की अनुमति आयात की अनुमति होगी। सरकारी संस्थाएं, केंद्र या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थाएं, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अनुसंधान विकास संस्थाएं, अनुसंधान और विकास उद्देश्य हेतु ड्रोन निर्माता, रक्षा और सुरक्षा उद्देश्यों हेतु भी ड्रोन के आयात की अनुमति होगी। ड्रोन घटकों के आयात के लिए किसी अनुमोदन की आवश्यकता नहीं होगी। ये काम तो हम भी कर सकते हैं, हमारे देश में भी हो सकता है, आप जानते हैं। देश का पहला ड्रोन स्कूल ये दस मार्च दो हज़ार बाईस को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में देश का पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया है, ड्रोन स्कूल का। और ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को राज्य में पांच ड्रोन स्कूल खोलने की घोषणा की गई है। अन्य चार शहर भोपाल, इंदौर, जबलपुर, सतना में भी खोले जाएंगे। मध्य प्रदेश के युवाओं को तकनीक से जोड़कर आगे बढ़ने में का मार्ग प्रशस्त करेगा, रोजगार के अवसर में बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही यह विद्यालय ग्वालियर के साथ साथ मध्य प्रदेश की प्रगति में मील का पत्थर साबित होगा। और केंद्रीय बजट दो हज़ार बीस से तेईस बाईस से तेईस ड्रोन उद्योग को प्रोत्साहन। ड्रोन उद्योग को प्रोत्साहन देने के लिए केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस तेईस में दो नई योजनाएं ड्रोन शक्ति और किसान ड्रोन की घोषणा की गई है। ड्रोन शक्ति के तहत स्टार्टअप्स के माध्यम से ड्रोन के एक सेवा के रूप में उपयोग को सुविधाजनक बनाने के और उसे बढ़ावा देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। फसलों के मूल्यांकन, भू अभिलेखों के डिजिटलीकरण, कीटनाशकों एवं पोषकों तत्व पोषक तत्वों के छिड़काव के लिए किसान ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। एक सौ पचास किलोग्राम से अधिक वजन वाली विशाल मानव रहित विमान प्रणाली का उपयोग विभिन्न क्षेत्रों में किया जाएगा। Railway सुरक्षा हेतु ड्रोन पर आधारित निगरानी प्रणाली प्रयोग में लाई जाएगी। पिलय भारत की नई मिसाइल है। ये तेईस से बाईस से तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को डी आर डी ओ ने एक नई मिसाइल पिलय के उड़ान परीक्षण का सफलतापूर्वक संपन्न किया है। ये परीक्षण उड़ीसा तट स्थित A P J A P J Abdul Kalam द्वीप से किया गया है। यह प्रथम अवसर था जब भारत में लगातार दो दिनों के अंतराल पर किसी बैलिस्टिक मिसाइल के दो लगातार उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न हुए हैं। बाईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को पिलय मिसाइल का प्रथम उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न हुआ है और परीक्षण के दौरान मिसाइल ने अपने सभी उद्देश्यों को प्राप्त किया है। और तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को पिलय मिसाइल का द्वितीय उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न हुआ है और परीक्षण इस मिसाइल की सटीकता और मारकता को सिद्ध करने के लिए अपेक्षाकृत अधिक वजनी विस्फोटक शीश के साथ भिन्न रेंज के लिए किया गया है। और एक पिलय पिलय एक सामरिक लघु दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। यह एक स्वदेशी नई पीढ़ी की सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है और यह मिसाइल ठोस प्रणोदक रॉकेट मोटर और एवं नई नई प्रौद्योगिकियों द्वारा संचालित होगी। यह मिसाइल केवल पारंपरिक युद्ध शीश को वहन करने के लिए डिजाइन की गई है और इस मिसाइल की मारक दूरी आप देखेंगे एक सौ पचास से पाँच सौ किलोमीटर है। इसे मोबाइल लॉन्चर से लॉन्च किया जा सकता है। इस मिसाइल को पृथ्वी रक्षा वाहन नामक एक बाह्य वायुमंडलीय इंटरसेप्टर मिसाइल के व्युत्पन्न की संज्ञा दी जा रही है। यह मिसाइल चीन की डांग फेंग बारह तथा रूस के नाइन के सात सौ बीस इसका अंदर मिसाइल के समतुल्य है। ये दोनों ही लघु लघु दूरी की सामरिक बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। और आप देखेंगे I N S खो खोकरी सेवा मुक्त। तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को I N S Khukri Khukri को सेवा मुक्त कर दिया गया है। और I N S Khukri पहला स्वदेशी निर्मित मिसाइल वाहक कॉर्पोरेट कॉर्वेट है। इसका निर्माण Mazagon dock ship builders limited Mumbai द्वारा किया गया था। तेईस अगस्त उन्नीस सौ नवासी को भारतीय नौसेना में शामिल की गई थी। I N S Khukri को पश्चिमी और पूर्वी दोनों बेड़ों का हिस्सा होने का गौरव भी प्राप्त हो रहा है। सेवा काल के दौरान I N S Khukri ने ये आप देखेंगे छह लाख चवालीस हजार आठ सौ संतानवे समुद्री मील से अधिक दूरी तय की है, जो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी का तीन गुना और तीस बार विश्व की परिक्रमा करने के बराबर है। यह कॉर्वेट भारतीय सेना के गोरखा ब्रिगेड से समृद्ध था। फिर आप देखेंगे अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया गया है। किसका? अग्नि प्राइम का। अठारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डी आर डी ओ द्वारा अग्नि प्राइम मिसाइल का परीक्षण सफलतापूर्वक संपन्न किया गया है। यह परीक्षण उड़ीसा तट स्थित डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से किया गया है। यह इस मिसाइल का द्वितीय परीक्षण परीक्षण था और याद रहे अट्ठाईस जून दो हज़ार इक्कीस को इस मिसाइल का पहला परीक्षण किया गया था। अग्नि पी अग्नि श्रेणी की सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों की अत्याधुनिक संस्करण है। इसकी मारक क्षमता एक हज़ार किलोमीटर से दो हज़ार किलोमीटर तक है। यह नई पीढ़ी की परमाणु क्षमता युक्त मिसाइल है। यह मध्य दूरी और की बैलिस्टिक मिसाइल है। इसका वजन अगर आप देखें तो तेईस से पच्चीस टन आपको देखने को मिलेगा। यह दो चरणों वाली कर्ण कण स्तरीकृत मिसाइल है जो ठोस ठोस प्रणोदक से युक्त है। और विश्लेषक अग्नि पी को चीन की डी एफ इक्कीस डी पोत रोधी बैलिस्टिक मिसाइल के समकक्ष समकक्ष देखते हैं। फिर आपका stand off anti tank missile ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को स्वदेशी निर्मित स्टैंड ऑफ टैंक रोधी मिसाइल का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया गया है। और यह परीक्षण रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन और भारतीय वायुसेना ने पोखरण रेंज में किया है, राजस्थान में। इस मिसाइल को इस मिसाइल को अनुसंधान केंद्र इमारत हैदराबाद द्वारा डी आर डी ओ की प्रयोगशाला के समन्वय और उद्योग की भागीदारी के साथ डिजाइन और विकसित किया गया है। और हवा से सतह पर मार करने वाली हेलीकॉप्टर से दागी जाने वाली इस मिसाइल की मारक क्षमता दस किलोमीटर है। यह मिसाइल एक अत्याधुनिक मिलीमीटर वेव तकनीक से सुसज्जित है जो सुरक्षित दूरी बनाए रखते हुए उच्च परिशुद्धता के साथ हमला करने की क्षमता प्रदान करती है। और शीर्ष शस्त्र उत्पादक कंपनियां दो हज़ार बीस सीपरी ये छह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को वर्ष दो हज़ार बीस में विश्व में स्तर विश्व में शीर्ष सौ शस्त्र उत्पादक एवं सैन्य सेवा प्रदाता कंपनियों की सूची में शामिल किया गया है। और इस रिपोर्ट को स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्था सीपरी ने द्वारा जारी किया गया है। विश्व की सबसे बड़ी शस्त्र उत्पादक एवं सैन्य सेवा प्रदाता कंपनियों की कुल शस्त्र बिक्री वर्ष दो हज़ार बीस में पाँच सौ इकतीस बिलियन डॉलर की दर्ज की गई है। दो हज़ार उन्नीस की तुलना में वर्ष दो हज़ार बीस में इसमें एक दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। और दो हज़ार बीस में विश्व की शीर्ष सौ शस्त्र उत्पादक एवं सैन्य सेवा प्रदाता कंपनियों की रैंकिंग में तीन भारतीय कंपनियां भी शामिल हैं। भारत की तीन कंपनियां आप देखेंगे निम्न है: हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, भारतीय आयुध निर्माण निर्माणिया, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। और दो हज़ार बीस में शीर्ष सौ कंपनियों की हथियारों की बिक्री में भारत की हिस्सेदारी एक दशमलव दो प्रतिशत थी, एक दशमलव दो प्रतिशत थी। और भारतीय कंपनियों की अगर आप देखें कंपनियों का स्थान तो रैंकिंग में बयालीसवें स्थान पर है एच ए एल, साठवें स्थान पर है आई ओ एफ, छियासठवें स्थान पर है बी बी ई एल। सीपरी शीर्ष पाँच शस्त्र उत्पादक सैन्य प्रदाता कंपनियां देखें दो हज़ार बीस की तो इसमें आप देखेंगे ये दो हज़ार बीस की हो गई, दो हज़ार उन्नीस की। दो हज़ार उन्नीस बीस में आप देखेंगे लॉकहीड मार्टिन कॉर्प, ये पहले पर दो हज़ार उन्नीस में भी थी, पहले नंबर पर दो हज़ार बीस में रही, अमेरिका की है और इसका कुल बिक्री का प्रतिशत रहा है नवासी परसेंट। और दूसरे नंबर पर इथियोन अमेरिका की टेक्स टेक्नोलॉजी ये अमेरिका की है। तीसरे पर आप देखेंगे बोइंग अमेरिका की है। चौथे नंबर पर नॉर्थ रोव गुम ग्रुम्मान अमेरिका कॉर्प ये अमेरिका की है। ये जनरल ये पांचवें नंबर पर जनरल डायनेमिक्स कॉर्प ये अमेरिका की है। टॉप पर आए याद रखिए लॉकहीड मार्टिन कॉर्प ये अमेरिका की है। पिनाक ई आर का सफल परीक्षण किया गया है।
ये क्या किया गया? सफल परीक्षण। ये आप देखें दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में Pinaka E R multi barrel rocket launcher प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया है। इसके साथ ही एरिया डिनायल म्यूनिशंस म्यूनिशंस और न्यू इंडिजेनस फ्यूज नव स्वदेशी विस्फोट का का भी सफल परीक्षण किया गया है। ये परीक्षण पोखरण रेंज राजस्थान में संपन्न हुआ है। पिनाक हेतु एरिया डिनायल म्यून म्यूनिशंस को A R D E Pune द्वारा डिजाइन किया गया है। पिनाक रॉकेटों के लिए फ्यूजों का विकास A R D E Pune द्वारा किया गया है। पिनाक एक मुक्त उड़ान वाली बहु रॉकेट लॉन्चर प्रणाली है। भगवान शिव के धनुष पिनाक के नाम पर इसका नामकरण किया गया है। और डी आर डी ओ द्वारा विकसित पिनाक मार्क मार्क एक एम के फर्स्ट प्रणाली की मारक क्षमता आप देखेंगे अड़तीस से अड़तालीस किलोमीटर है, जबकि पिनाक मार्क सेकंड रॉकेट प्रणाली की मारक क्षमता साठ किलोमीटर है। डी आर डी ओ ने पिनाक मार्क सेकंड को निर्देशन, नेविगेशन और नियंत्रण प्रणालियों से युक्त कर निर्देशित पिनाक रॉकेट प्रणाली का विकास किया, जिसकी मारक दूरी पचहत्तर किलोमीटर है। कितनी? पचहत्तर किलोमीटर है। कितनी? पचहत्तर किलोमीटर है। और यह पिनाक रॉकेट प्रणाली का विस्तारित संस्करण है या या पिनार Pinaka E R. I N S Vela नौसेना में शामिल किया गया है। पच्चीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को मुंबई स्थित नौसैनिक पोतगाह पर आयोजित एक समारोह में स्वदेश निर्मित पनडुब्बी I N S बेला को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। प्रोजेक्ट पचहत्तर वर्तमान मुंबई स्थित Mazagon dock ship builders limited द्वारा फ्रांस के मे, मेसर्स नेवल ग्रुप के सहयोग से प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत कलवरी श्रेणी की छह पनडुब्बियों को निर्माण किया जा रहा है। ये डिजिटल डीजल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां फ्रांस की स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों पर आधारित है। ये छह पनडुब्बियां कलवरी, खंजरी, करंज, वेला, वागीर, वागसीर भी है। स्कॉर्पियन श्रेणी की इन पनडुब्बियों के निर्माण के लिए अक्टूबर दो हज़ार पाँच में भारत और फ्रांस के मध्य तीन पॉइंट सेवन फाइव यानी कि तीन दशमलव पचहत्तर बिलियन डॉलर की समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। और यह पनडुब्बी पश्चिमी नौसेना कमान के पनडुब्बी बेड़े का अंग होंगी। और I N S बेला भारतीय नौसेना हेतु प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत निर्माणाधीन छह पनडुब्बियों की श्रृंखला का चौथा चौथी पनडुब्बी है। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक स्टील्थ पनडुब्बी है जो रडार की पहुंच से बचकर निकल सकती है। स्टंग स्टंगरे परिवार में से संबंधित एक भारतीय मछली के नाम पर I N S बेला का नामकरण किया गया है। और इसी नाम की एक पनडुब्बी भारतीय नौसेना में वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर से दो हज़ार दस के मध्य तैनात थी। स्कॉर्पियन श्रेणी की पहली पनडुब्बी I N S Kalvari है, जिसे दिसंबर दो हज़ार सत्रह में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। और द्वितीय पनडुब्बी I N S Khanderi को की भारतीय नौसेना में तैनाती अट्ठारह अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को की गई थी। इस श्रेणी की तृतीय पनडुब्बी I N S Karanj है को दस मार्च दो हज़ार इक्कीस को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। कब? दस मार्च, ठीक है।
तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपकी I N S Vagsheer का जलावरण भी हुआ है, इसके बारे में जान लीजिए। बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को मुंबई स्थित Mazagon dock ship builders limited ने स्वदेशी निर्मित पनडुब्बी I N S Vagsheer को जलावतरण किया है। यह पनडुब्बी पश्चिमी नौसेना कमान के पनडुब्बी बेड़े का अंग होगी और I N S Vagsheer भारतीय नौसेना हेतु प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत निर्भीक निर्मित छह पनडुब्बियों की श्रृंखला की अंतिम पनडुब्बी है। यह एक डीजल इलेक्ट्रिक संचालित स्टील्थ पनडुब्बी है। वागसीर का नामकरण सैंडफिश परिवार की एक मछली के नाम पर रखा गया है और इसी के नाम पर आप देखेंगे, इसी के नाम पर एक रूस द्वारा निर्मित पनडुब्बी भारतीय नौसेना में वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर से संतानवे के मध्य तैनात थी। उन्नीस सौ चौहत्तर से संतानवे। फिर आप देखेंगे I N S Visakhapatnam भारतीय नौसे नौसेना में शामिल हुई है। ये इक्कीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को मुंबई स्थित नौसैनिक पोतगाह में आयोजित एक समारोह में I N S Visakhapatnam को भारतीय नौसेना में शामिल कर लिया गया। पूर्वी तट पर स्थित आंध्र प्रदेश के ऐतिहासिक शहर Visakhapatnam the city of destiny के नाम पर इस युद्धपोत का नामकरण किया गया है। इस युद्धपोत को भारतीय नौसेना के इन हाउस संगठन नौसेना डिजाइन निदेशालय द्वारा डिजाइन किया गया है। इस पोत के निर्माण में स्वदेशी इस्पात डी एम आर दो सौ उनचास ए का प्रयोग किया गया है। यह पोत लगभग पचहत्तर प्रतिशत स्वदेशी उपकरण द्वारा निर्मित है। एक सौ तिरसठ मीटर की कुल लंबाई, सत्रह मीटर चौड़ाई और चौहत्तर सौ सात हजार चार सौ टन से अधिक वजन के साथ यह भारत में निर्मित सबसे बड़े विध्वंसक युद्धपोत में से एक है। और यह पोत आप देखेंगे संयुक्त गैस एवं गैस विन्यास के में चार शक्तिशाली गैस टरबाइन इंजन द्वारा संचालित किया जाता है। यह पोत तीस नॉट से अधिक गति प्राप्त करने में भी सक्षम है। ये परियोजना पंद्रह बी के बारे में जान लीजिए। परियोजना पंद्रह बी पंद्रह बी के तहत वर्तमान में मुंबई स्थित Mazagon dock ship builders limited द्वारा पर चार निर्देशित मिसाइल विध्वंसक पोतों का निर्माण किया जा रहा है। परियोजना पंद्रह बी के तहत निर्मित पोतों को विशाखापत्तनम श्रेणी के विध्वंसक युद्ध पोतों के नाम से भी जाना जाता है। परियोजना पंद्रह बी के तहत निर्मित प्रथम निर्देशित मिसाइल विध्वंसक पोत I N S Visakhapatnam का जलावरण तीस अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को संपन्न हुआ था, जबकि इस श्रेणी की दूसरे पोत I N S मोर मोरमुगाओ का जलावतरण सत्रह सितंबर दो हज़ार सोलह को किया गया था। इस श्रेणी के दो अन्य युद्धपोत I N S Imphal और I N S सूरत हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं रुस्तम टू ड्रोन के बारे में। ये आप देखेंगे तेरह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने रुस्तम टू ड्रोन के स्वायत्त रूप से उड़ान भरने एवं लैंड करने की क्षमता का सफल परीक्षण किया है और ये परीक्षण बेंगलोर कर्नाटक में किया गया है। रुस्तम टू का तपस बी एच दो सौ एक नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। और आप देखेंगे कि अक्टूबर दो हज़ार बीस में डी आर डी ओ ने लंबे समय तक उड़ान भरने में सक्षम इस स्वदेश प्रोटोटाइप प्रोटोटाइप ड्रोन का सफल पर उड़ान परीक्षण चित्रदुर्ग कर्नाटक में किया था। दक्षिण भारत का राज्य है ना चित्रदुर्ग, कर्नाटक, वहीं आप लोगों को चित्रदुर्ग देखने को मिलेगा। रुस्तम टू एक जुड़वा टर्बोप्रॉप संचालित ड्रोन है जिसे निगरानी और टोही टोही मिशनों के लिए विकसित किया गया है। इसकी लंबाई नौ दशमलव पाँच मीटर है और फरवरी दो हज़ार अठारह में प्रयुक्ता विन्यास का में इसका प्रथम परीक्षण संपन्न हुआ है। रुस्तम टू अधिकतम बाईस हज़ार फीट की ऊंचाई तक और लगातार बीस घंटे से अधिक समय तक उड़ान भरने में सक्षम है। फिर आप देखेंगे I N S सुशील का जना जलावतरण किया गया है। ये अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को प्रोजेक्ट एक हज़ार एक सौ पैंतीस दशमलव छः के तहत निर्मित सातवें युद्धपोत I N S सुशील तुसील किसका तुसील का जलावतरण यांतर शिपयार्ड कलिनग्राद रूस में संपन्न हुआ है। और जलावतरण समारोह के दौरान ही इस युद्धपोत को औपचारिक रूप से तुसील नाम दिया दिया गया है। तुसील एक संस्कृत शब्द है जिसका जिसका अर्थ रक्षा कवच होता है। और रूस द्वारा भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट एक सौ एक हज़ार एक सौ पैंतीस दशमलव छः के तहत तलवार श्रेणी के स्टील्थ निर्देशित मिसाइल युद्धपोतों को डिजाइन एवं निर्मित किया गया है। और नवंबर उन्नीस सौ संतानवे में भारत रूस के मध्य हुए एक बिलियन अमेरिकी डॉलर के करार के तहत तलवार श्रेणी के पहले तीन युद्ध युद्धपोतों यथा I N S Talwar, I N S Trishul, I N S Tabar की भारतीय नौसेना में तैनाती हो चुकी है। और पुनः जुलाई दो हज़ार छह में भारत सरकार रूस के मध्य हुए करार के तहत निर्मित तलवार श्रेणी के तीन और युद्धपोत I N S Teg, I N S Tarkash और I N S Trikand वर्तमान भार में भारतीय नौसेना में सक्रिय हैं। प्रोजेक्ट एक हज़ार एक सौ पैंतीस दशमलव छः के तहत तीसरे में बैच में दो और युद्धपोतों का निर्माण वर्तमान में रूस के यांतर शिपयार्ड पर किया जा रहा है। और तलवार श्रेणी की बैच तीन का सातवां और आठवां युद्धपोत क्रमशः I N S तुसील तुसील और I N S तमला है। भारत तटरक्षक पोत सार्थक की बात कर लीजिए, ये अट्ठाईस अक्टूबर अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को राष्ट्र की समुद्री सुरक्षा और रक्षा को बढ़ावा देने के लिए स्वदेशी रूप से निर्मित भारतीय तटरक्षक पोत सार्थक को गोवा में राष्ट्र को समर्पित किया गया है। और आजकल आप देखिए आतंकी पानी के जरिए भी आ जाते हैं चुपचाप से। आई सी आई सी जी एस सार्थक गुजरात के पोरबंदर में स्थित होगा और कमांडर तटरक्षक क्षेत्र उत्तर पश्चिम के संचालन और प्रशासनिक नियंत्रण के तहत भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर संचालित होगा। और याद रहे कि आई सी जी एस सार्थक भारत भारतीय तटरक्षक बल के लिए गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा निर्मित किए जा रहे पांच अपतटीय गश्ती पोतों की श्रृंखला का चौथा पोत है। इस श्रृंखला के अन्य युद्धपोत में आप देखेंगे आई सी जी एस सचेत, आई सी जी एस सुजीत और आई सी जी एस सजग और आई सी जी एस सक्षम है।
और चौबीस सौ पचास टन वजनी यह पोत एक सौ पाँच मीटर लंबा नौ हज़ार एक सौ किलोवाट के दो डीजल इंजन द्वारा संचालित है। यह छब्बीस समुद्री मील की अधिकतम गति प्रा, प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया है। क्या किया गया है? डिजाइन किया गया है। फिर आप देखेंगे अग्नि फाइव का सफल उड़ान परीक्षण हुआ है। एक कब की बात है? सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की बात है को उड़ीसा स्थित ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण किया हुआ है। और सत्रह दशमलव पचास मीटर लंबी और पचास टन वजनी अग्नि फाइव एक त्रिचरणीय प्रक्षेपास्त्र है। यह ठोस प्रणोदक संचालित प्रक्षेपास्त्र अपने साथ एक से लेकर एक दशमलव पाँच टन पारंपरिक नाभिकीय दोनों युद्ध शीर्ष ले जाने में सक्षम है। अग्नि एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी आरंभिक मारक क्षमता आप देखेंगे पाँच हज़ार किलोमीटर है, लेकिन इसे आठ हज़ार किलोमीटर से अलग से लेकर दस हज़ार किलोमीटर तक बढ़ाया जा सकता है। और अग्नि फाइव का पहला विकासात्मक परीक्षण उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बारह को, जबकि दूसरा परीक्षण पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेरह को संपन्न हुआ था। अग्नि फाइव का तीसरा सफल उड़ान परीक्षण व्हीकल द्वीप से व्हीलर द्वीप से आप देखेंगे इकतीस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को संपन्न हुआ था। और इस तृतीय परीक्षण की खास बात यह है कि यह कनस्तर के सहारे किया गया अग्नि फाइव का पहला परीक्षण था। और छब्बीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को इस मिसाइल का चौथा परीक्षण संपन्न हुआ था। दो हज़ार अठारह में अठारह जनवरी और तीन जून दो हज़ार और दस दिसंबर को अग्नि फाइव के तीन और परीक्षण संपन्न हुए हैं। तो इनके बारे में कुछ पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। High speed expendable aerial target अभ्यास ए बाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डी आर डी ओ द्वारा उड़ीसा में बंगाल की खाड़ी के तट पर अवस्थित एकीकृत परीक्षण रेंज I T R Chandipur से high speed expendable aerial target अभ्यास का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया गया है। और अभ्यास का यह उड़ान परीक्षण विकासात्मक उड़ान परीक्षण का हिस्सा है। यह स्वदेशी लक्ष्य विमान पूर्ण रूप से विकसित होने के पश्चात भारतीय सशस्त्र सेनाओं की उच्च गति के हवाई लक्ष्य संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करेगी। और अभ्यास को डी आर डी ओ की प्रयोगशाला एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट बेंगलोर द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है। और सबसोनिक गति से लंबी दूरी तक उड़ान भरने के लिए यह वाहन गैस टरबाइन इंजन द्वारा संचालित है। फिर आप देखेंगे कि युद्ध मुख्य योद्धक टैंक अर्जुन मा, मार्क वन ए ये तेईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को केंद्रीय रक्षा मंत्रालय ने भारतीय थल सेना हेतु एक सौ अठारह अर्जुन मार्क वन ए टैंकों की आपूर्ति के लिए भारी वाहन कारखाना अवनी चेन्नई को आदेश जारी किया है। और चौदह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चेन्नई के जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में आयोजित एक समारोह में मुख्य योद्धक टैंक अर्जुन मार्क ए को भारतीय सेना को सुपुर्द किया था। इस टैंक के निर्माण डी आर डी ओ की चेन्नई स्थित प्रयोगशाला combat vehicle and development establishment द्वारा किया गया है। तो इसके बारे में ये भी आप लोग याद रखा करिएगा, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन मोटी मोटी बातें हैं।
और आप देखेंगे अर्जुन मार, मार्क ए के के निर्माण में देश के पंद्रह अकादमिक संस्थानों, आठ लेबोरेटरीज और कई सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योगों उद्योगों ने भाग लिया है। M B T Arjun mark A mark A tank को इसके पूर्व संस्करण M B T Arjun mark एक में चौदह विशेष सुधार करके तैयार किया गया है। मार्क ए के संस्करण स्वदेशी रूप से विकसित fin stabilised armour piercing discard sabot sabot प्रणाली से लैस है। और आप देखेंगे F F S A P D S प्रणाली गोला बारूद को तीव्र गतिज ऊर्जा के साथ फेंकने में सक्षम औद्योगिक प्रौद्योगिकी है। और इस टैंक को खास रेगिस्तानी इलाके के लिए तैयार किया गया है। इसका अत्यधिक वजन इसे पहाड़ी क्षेत्रों में स्थापित करने में बाधक है। I N S ध्रुव की तैनाती, ये आप देखेंगे कि दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को विशाखापत्तनम स्थित हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड में भारतीय नौसेना पोत ध्रुव को आधिकारिक रूप से सेवा में शामिल कर लिया है। I N S ध्रुव भारत का पहला मिसाइल का पहला का पता लगाने वाला समुद्री निगरानी पोत है। और इस प्रकार भारत ऐसे नौसेना क्षमता से लैस चुनिंदा देशों जैसे अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस की श्रेणी में शामिल हो गया है। और इस पोत को V C one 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 eight four यानी कि वी सी ग्यारह ग्यारह हजार एक सौ चौरासी कोड नाम से विकसित किया गया है। फिर बात करते हैं चैफ प्रौद्योगिकी। उन्नीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को रक्षा एवं विकास संगठन डी आर डी ओ द्वारा भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमानों को दुश्मन के रडार से बचाने हेतु चैफ प्रौद्योगिकी का विकास किया गया है। और जोधपुर स्थित डी आर डी ओ की रक्षा प्रयोगशाला ने डी आर डी ओ की पुणे स्थित उच्च ऊर्जा सामग्री अनुसंधान प्रयोगशाला के सहयोग से उन्नत चैफ सामग्री और चैफ कार्टेज एक सौ अठारह आई को विकसित किया है। इस तकनीक में विमानों की सुरक्षा हेतु काउंटर मेजर डिस्पेसिंग सिस्टम का उपयोग किया गया है और यह इंफ्रारेड रडार खतरों के खिलाफ निष्क्रिय जैमिंग प्रदान करता है। और फिर आप देखेंगे आकाश एन जी मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने इक्कीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को तरह पुनः तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को उड़ीसा तट स्थित चांदीपुर की एकीकृत परीक्षण रेंज से सतह से हवा में मार करने वाली नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और पच्चीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को आकाश एन जी मिसाइल का प्रथम सफल परीक्षण किया गया था। और आकाश एन जी नई पीढ़ी का मिसाइल आकाश और आकाश I S श्रृंखला की मिसाइल है। और इस यह मिसाइल दोहरे प्लस पल्स दोहरे पल्स ठोस ईंधन रॉकेट मोटर और एक कनस्तरकृत लॉन्चर और एक रडार से युक्त है। जहां परंपरागत आकाश मिसाइल का वजन लगभग दो सौ सत्तर किलोग्राम है, वहीं नई पीढ़ी के आकाश मिसाइल का वजन मात्र तीन सौ पचास किलोग्राम है। उन्नत तकनीक से बनाई है।
और आप देखते हैं कि पहले एक समय देखते थे बड़े बड़े फ़ोन आते थे आप लोग, और फिर छोटे छोटे होते हुए आप देख रहे हैं कि हाथ में जेब में रखने लायक आ गए। आकाश एनजी मिसाइल एनजी मिसाइल की एक प्रमुख विशेषता इसमें संलग्न अत्याधुनिक रॉकेट मोटर है। जब परंपरागत आकाश मिसाइल पुरानी रैमजेट मोटर से लैस है, वहीं आकाश एनजी मिसाइल में द्विपल्स ठोस रॉकेट मोटर लगी हुई है। आकाश एनजी मिसाइल अस्सी किलोमीटर दूर तक स्थित शत्रु के लड़ाकू विमान को चिन्हित कर देती है। जब शत्रु का लड़ाकू विमान पचास किलोमीटर की दूरी पर होता है तो आकाश एनजी मिसाइल को लॉन्च कर दिया जाता है, जो मात्र एक मिनट की अवधि में तीस किलोमीटर की दूरी तय कर लक्ष्य को ध्वस्त कर देती है। और आकाश मिसाइल को वर्ष दो हज़ार चौदह में भारतीय वायुसेना में और दो हज़ार पंद्रह में भारतीय थल सेना में शामिल कर दिया गया था। आकाश प्राइम मिसाइल का सफल परीक्षण। ये सत्ताईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा आकाश मिसाइल के नए संस्करण आकाश प्राइम का उड़ीसा तट स्थित चांदीपुर के एकीकृत परीक्षण रेंज से सफल परीक्षण किया गया है। इस मिसाइल से परीक्षण के दौरान एक मानव रहित हवाई लक्ष्य को रोक कर उसे नष्ट कर दिया नष्ट किया है। आकाश प्राइम को इसकी सटीकता में सुधार के लिए एक स्वदेशी सक्रिय रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर से लैस किया गया है और उच्च ऊंचाई पर कम तापमान वाले वातावरण में अधिक विश्वसनीय प्रदर्शन लाने के लिए अन्य सुधार भी किए गए हैं इसमें। फिर आप देखें M P M P A T G M का सफल परीक्षण। ये क्या है? इक्कीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ने मानव द्वारा मानव द्वारा वहनीय टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। मिसाइल को एक मानव द्वारा वहनीय लॉन्चर से प्रक्षेपित किया गया था और इस परीक्षण के तहत मिसाइल से लक्षित टैंक पर सीधा हमला किया और उसे पूर्ण परिशुद्धता के साथ ध्वस्त कर दिया। M P A T G M स्वदेश विकसित कम वजनी पंद्रह किलोग्राम से कम दागो भूलो जाओ श्रेणी की मिसाइल है और इस मिसाइल की मारक दूरी आप देखेंगे दो पॉइंट पाँच किलोमीटर है, दो दशमलव पाँच किलोमीटर। यह मिसाइल लघुकृत इंफ्रारेड इमेजिंग सीकर और अत्याधुनिक क्या अत्याधुनिक एवियोनिक्स से युक्त है, जो क्रमशः लक्ष्य की पहचान करने और मिसाइल को दिशा निर्देश करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। D I D O B V E M technology private limited से मिलकर इसका निर्माण किया है। द्वितीय श्रेणी इस मिसाइल का प्रथम परीक्षण पंद्रह सितंबर दो हज़ार अठारह को किया गया था और ग्यारह जनवरी दो हज़ार बाईस को डी I D O ने M P A T G M missile के अंतिम आपूर्ति योग्य प्रारूप का सफल उड़ान परीक्षण किया है। फिर आप देखिए अग्नि क्या Agni pre prime missile P prime missile का सफल परीक्षण। ये अट्ठाईस जून दो हज़ार इक्कीस को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा उड़ीसा के बालासोर स्थित डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से नई पीढ़ी की परमाणु क्षमता युक्त मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का अग्नि पी का सफल परीक्षण किया गया है। यह मिसाइल उच्च स्तरीय सटीकता के साथ सभी मिशनों मिशन उद्देश्यों को पूरा करने करते हुए अपने निर्धारित लक्ष्य को भेदने में सफल रही है। अग्नि पी अग्नि श्रेणी की सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों का अत्याधुनिक संस्करण है। इसकी मारक क्षमता आप देखेंगे दस एक हज़ार किलोमीटर से दो हज़ार किलोमीटर है।
और यह एक कनस्तीकृत मिसाइल है जिसे रोड और या रेल प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है। इसमें चार हज़ार किलोमीटर के परास वाली अग्नि फाइव फोर और पाँच हज़ार किलोमीटर के परास वाली अग्नि फाइव मिसाइल में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया गया है। और इन कई उन्नत प्रौद्योगिकियां जैसे composite rocket motor, ring laser gyroscope, आधारित इनर्शियल नेविगेशन प्रणाली तथा माइक्रो नेविगेशन प्रणालियों आदि का समावेश किया गया है। यह एक द्विचरणीय मिसाइल है जिसका वजन तेईस से पच्चीस टन है। और विश्लेषक अग्नि पी को चीन की D F twenty one D को पोत रोधी बैलिस्टिक मिसाइल के समकक्ष देखते हैं। और याद रखें डी एफ इक्कीस डी मिसाइल प्रारंभिक वारहेड के साथ लगभग पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी तक हमला करने में सक्षम है। आप लोगों के मन में ये सवाल आता रहता होगा, हम लोग इतनी मिसाइलें ये दुनिया भर का क्यों करते हैं? क्योंकि आप सभी जानते हैं रक्षा बहुत ज़रूरी है। और आप देखिए कि हो सकता है कि कभी वायु से आप देखिए कोई ड्रोन के जरिए या हवाई जहाज़ के जरिए या आप देखिए कि एरोप्लेन के जरिए या आप देखिए कि नौका के जरिए पानी से या आप देखिए ज़मीन के जरिए हमारे देश में घुस सकता है, तो उनकी उनसे रक्षा करने के लिए हमारे पास सुविधाएं तो होना चाहिए। और I N S Rajput सेवा मुक्त हुआ है। इक्कीस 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 मई दो हज़ार इक्कीस को भारतीय नौसेना ने अपने विध्वंसक पोत I N S Rajput को सेवा मुक्त कर दिया है। I N S Rajput को विशाखापत्तनम स्थित नौसैनिक पोत पोतगाह में कार्यमुक्त कर दिया गया है। I N S Rajput का निर्माण तत्कालीन यू एस एस आर वर्तमान में यूक्रेन में किया गया था। देखिए जो यूक्रेन का हिस्सा है रूस, जिसे पहले आप लोग रसिया कहते थे, संयुक्त राष्ट्र एक तरह से आप देखिए यू एस एस आर कहते, समझ रहे हैं आप लोग। तो इसी इसको अलग करके आप देखिए यू एस एस आर का विघटन हो गया था, उसके बाद यूक्रेन बाकी देश अलग हो गए थे। इसका मूल रूसी नाम नाजे नादेजनी है था और जिसका अर्थ होता है आशा। चार मार्च चार मई उन्नीस सौ अस्सी को इसे भारतीय नौसेना के राजपूत श्रेणी के प्रमुख विध्वंसक पोत के रूप में तैनात किया गया था। I N S Rajput भारतीय थल सेना की राजपूत रेजिमेंट से संबद्ध होने वाला भारतीय नौसेना का पहला पोत भी था। इस पोत का आदर्श वाक्य राज करेगा राजपूत। सोवियत संघ आप लोग जिसे जानते थे ना, उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हो गया था, उसी से हम और रूस रूस और रसिया इनसे हमारे संबंध बहुत अच्छे रहे। प्रमुख युद्ध अभ्यास हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। ये युद्ध अभ्यास का नाम हो गया भागीदारी देश, प्रकार, तिथि और स्थान विशेषता। ऑपरेशन गंगा ये भारत की वायुसेना का युद्ध अभ्यास है। यूक्रेन रूस युद्ध प्रभावित भारतीय नागरिकों हेतु बचाव अभियान है। कौन सा? ऑपरेशन गंगा। आप सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ के बहुत सारे लोग यूक्रेन में थे, पढ़ाई के उद्देश्य से गए हुए थे। कोई आप देखिए कि मेडिकल से जुड़ी हुई पढ़ाई कर रहा था। तो युद्ध हुआ रूस और यूक्रेन के बीच, तो आप देख रहे हैं यूक्रेन से निकालने के लिए हमारे छात्रों को, लोगों को ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। फरवरी से मार्च दो हज़ार बाईस की बात है।
अभियान के तहत तेईस सौ से अधिक भारतीय नागरिकों के के साथ साथ अठारह देशों के एक सौ सैंतालीस विदेशी नागरिकों को सफलतापूर्वक यूक्रेन से सुरक्षित निकाला गया। यूक्रेन, स्लोवाकिया, हंगरी, पोलैंड और रोमानिया संबंधित। धर्म गार्जियन ये भारत जापान के बीच होता है, वार्षिक सैन्य अभ्यास है। ये सत्ताईस फरवरी से दस फरवरी दो हज़ार बाईस के बीच हुआ। बेलगांव कर्नाटक में बेलगाम कर्नाटक में हुआ। ये दो हज़ार अठारह से भारत में आयोजन। फिर आप देखें पश्चिमी लहर अभ्यास दो हज़ार बाईस भारतीय नौसेना, भारतीय सेना और थल वायुसेना, थल सेना और तटरक्षक बल के बीच हुआ है। संयुक्त सम, समुद्री अभ्यास है छह से पच्चीस जनवरी दो हज़ार बाईस के मध्य भारत के पश्चिमी तट पर। उद्देश्य भारतीय नौसेना, वायुसेना, थल सेना और तटरक्षक बल के मध्य अंतर सेवा तालमेल बढ़ाना। इसका आयोजन पश्चिमी नौसेना कमान के तत्वाधान में किया गया है। लामी लामितिये ये भारत सेशल्स के बीच हुआ है, द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है। इक्कीस बीस से बाईस से इक्कीस इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस के मध्य हुआ है सेशल्स में। ये नौवां संस्करण है। हिंद महासागर में समग्र सुरक्षा सहयोग को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है एक तरह से। मिलन ये चालीस से अधिक देशों के युद्धपोत उच्च स्तरीय प्रतिनिधि मंडल द्विवार्षिक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है। ये छब्बीस फरवरी से चौबीस मार्च दो हज़ार बाईस तक पूर्वी नौसेना कमान द्वारा विशाखापत्तनम में ग्यारहवां संस्करण है। अभ्यास का बंदरगाह चरण छब्बीस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी तक और समुद्री चरण एक से चार मार्च दो हज़ार बाईस तक आयोजित। वरुण दो हज़ार बाईस भारत फ्रांस के बीच होता है, नौसेना अभ्यास है ये नौसेना अभ्यास तीस मार्च से तीन अप्रैल तक अरब सागर में। बीसवां संस्करण है। नौसैनिक सहयोग द्वारा दोनों देशों द्वारा खुले, मुक्त और समावेशी हिंद प्रशांत क्षेत्र दृष्टिकोण को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। दस्तलिख ये आप देखेंगे भारत उज्बेकिस्तान के दो हज़ार बाईस का है, भारत उज्बेकिस्तान के बीच हुआ है, सैन्य अभ्यास है और इकतीस बाईस से इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस के मध्य हुआ है। यांग यांगियारिक उज्बेकिस्तान में हुआ तीसरा संस्करण का आयोजन है। ये अर्ध शहरी वातावरण में आतंकवाद विरोधी अभियानों में प्रशिक्षित करने का अवसर है। अब आप लोगों के मन में एक और आ रहा होगा, ये अभ्यास क्यों किए जाते हैं? देखिए तकनीकी साझा हो भाई, एक तरह से समझौता हो, हमारे संबंध अच्छे हों उन देशों के साथ। इसलिए नेक्स्ट भारत श्रीलंका के बीच दो हज़ार बाईस का नौसेना अभ्यास है, सात से दस मार्च दो हज़ार बाईस के मध्य हुआ है। ये नौवां संस्करण भारत भारतीय नौसेना का प्रतिनिधि I N S किर्च ने किया है। बंदरगाह चरण सात से आठ मार्च विशाखापत्तनम, समुद्री चरण नौ से दस मार्च बंगाल की खाड़ी में हुआ है। नौवा काजिंद ये भारत कजाकिस्तान के बीच वार्षिक सैन्य अभ्यास है, एक से दस सितंबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य आइसा बेबी कजाकिस्तान में। पांचवा संस्करण है। दोनों दल आतंकवाद विरोधी अभियानों के क्षेत्र में अपनी विशेषज्ञता और कौशल साझा करेंगे। जायद तलवार ये दो हज़ार इक्कीस भारत संयुक्त अरब अमीरात के बीच हुआ है, नौसैन्य अभ्यास है, सात अगस्त दो हज़ार इक्कीस। कई बार आप देखते हैं वनडे एग्जाम में पूछ लेता है कि ये अभ्यास किन दोनों देशों के बीच हुआ था, किन किन देश शामिल थे इसमें। अबू धाबी के तट पर हुआ है। भारतीय नौसेना की तरफ से I N S Kochi ने भाग लिया है। दोनों नौसेनाओं के बीच अंतर अंतःक्रियाशीलता और तालमेल बढ़ाना है। मालाबार दो हज़ार इक्कीस भारत भारत अमेरिका ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच हुआ है। चार देश शामिल है। वार्षिक नौसैन्य अभ्यास है। ये छब्बीस से उनतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस में हुआ प्रथम चरण फिलीपींस सागर के पास और पच्चीसवां संस्करण है। उन्नीस सौ बानवे से शुरुआत हुई थी। भारतीय नौसेना की भागीदारी में I N S Ranvijay, I N S Satpura और पी एट आई लंबी दूरी की समुद्री गश्ती विमान और एक पनडुब्बी शामिल थी। फिर आप देखेंगे बारह से पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस के बीच द्वितीय चरण हुआ। बंगाल की खाड़ी में मेजबान रहा है, अमेरिकी नौसेना ने मेजबानी की। फिर आप देखेंगे बारहवां कोंकण अभ्यास दो हज़ार इक्कीस भारत ब्रिटेन के बीच नौसैन्य अभ्यास है सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस और इंग्लिश चैनल भारतीय नौसेना की I N S तबर ने भाग लिया है। कोंकण श्रृंखला वर्ष दो हज़ार चार में शुरू की गई थी। कोंकण शक्ति दो हज़ार इक्कीस ये भारत यू के के बीच इक्कीस से सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में पहला त्रिसैनिक अभ्यास संयुक्त अभ्यास है। अल मोहिद अल हिंदी ये दो हज़ार इक्कीस भारत सऊदी अरब के बीच नौसैन्य अभ्यास है। हार्बर चरण बारह से दस से बारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस के मध्य हुआ। दोनों देशों के बीच पहला नौसैनिक अभ्यास है। भारतीय नौसेना की स्टील्थ विध्वंसक I N S Kochi ने भाग लिया इसमें। कॉर्पोरेट अभ्यास दो हज़ार इक्कीस भारत इंडोनेशिया के बीच नौसैन्य अभ्यास है, वर्ष में दो वर्ष में दो बार और होता है। ये तेईस से चौबीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य हिंद महासागर में सैंतीसवां संस्करण है। भारतीय नौसेना पोत I N S Khanjar, Dornier maritime patrol aircraft, स्वदेश निर्मित मिसाइल कॉर्वेट ने भाग लिया इसमें। ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड भारतीय नौसेना का है, कोविड नाइन्टीन राहत अभियान से संबंधित मई दो हज़ार इक्कीस की बात हो रही है। मेडिकल ऑक्सीजन एवं विदेशों से अन्य आवश्यक वस्तुओं को का तेजी से परिवहन सुनिश्चित करने के लिए भारतीय नौसेना के सात जहाज़ों को तैनात किया गया था। I N S Kolkata, Kochi, Talwar, Tabar, Trikand, Jalaksh और ऐरावत। युद्ध अभ्यास दो हज़ार इक्कीस भारत अमेरिका के बीच सैन्य अभ्यास है, पंद्रह से उनतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य अलास्का यू एस ए में सत्रहवां संस्करण है। युद्ध अभ्यास भारत अमेरिका के बीच होता है, ठीक है। जिमेक्स ये जा, भारत जापान के बीच समुद्री द्विपक्षीय द्विपक्षीय अभ्यास है, छह से आठ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में किया गया। अरब सागर में पांचवा संस्करण है। अजय वॉरियर ये भारत यूनाइटेड किंगडम के बीच सैन्य अभ्यास है, सात से बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य चौबटिया उत्तराखंड भारत में किया गया, छठा संस्करण है। मित्र शक्ति भारत श्रीलंका के बीच सैन्य अभ्यास है, चार से सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य किया गया। अम्पारा श्रीलंका में आठवां संस्करण और सातवें संस्करण का आयोजन दो हज़ार उन्नीस में पुणे महाराष्ट्र में किया गया था। शांतिपूर्ण मिशन शंघाई सहयोग संगठन सदस्य देश, इसमें द्विभाग द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है, तेरह से पच्चीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य चला है। ओरेनबर्ग रूस में छठा संस्करण का आयोजन एस सी ओ सदस्यों के बीच घनिष्ठ संबंधों को बढ़ावा देता है। सूर्य किरण भारत नेपाल के बीच ये सैन्य अभ्यास है, तेईस बीस सितंबर से तीन अक्टूबर तक चला है। पिथौरागढ़ उत्तराखंड भारत में पंद्रहवां संस्करण है। आतंक विरोधी अभियानों और आपदा राहत कार्यों के साझा अनुभवों को बढ़ाना चौदहवां संस्करण नेपाल में दो हज़ार उन्नीस में हुआ था।
फिर आप देखेंगे कैम्बियन पेट्रोल दो हज़ार इक्कीस, नब्बे से अधिक देशों की भागीदारी इसमें। सैन्य गश्त प्रतिस्पर्धा तेरह से पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के मध्य बेकन वेल्स में इसे सैन्य गश्त का ओलंपिक के रूप में जाना। भारत की ओर से एक चार चार पांचवा चार चौथाई पांचवा गोरखा राइफल्स ने इस प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। दक्षिण शक्ति अभ्यास दो हज़ार इक्कीस भारत भारतीय नौसेना, भारतीय तटरक्षक बल, भारतीय वायुसेना, सीमा सुरक्षा बल और स्थानीय पुलिस ने इसमें भाग लिया है। एकीकृत सैन्य अभ्यास है और नवंबर दो हज़ार इक्कीस में हुआ है जैसलमेर राजस्थान में। इसका उद्देश्य यह जानना है कि बलों ने एक साथ कितनी अच्छी तरह समन्वय स्थापित किया है। और शक्ति एक भारत फ्रांस के बीच द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है पंद्रह से सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच फ्रांस में छठा संस्करण है। पांचवा संस्करण राजस्थान में दो हज़ार उन्नीस में हुआ था। पासेक्स ये आप देखेंगे कि भारत रूस के बीच नौसेना अभ्यास है चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस को अरब सागर में हुआ था। दोनों नौसेनाओं के बीच सामंजस्य और अंतःक्रियाशीलता को बढ़ावा देना उसका उद्देश्य था। सेटमैक्स भारत सिंगापुर थाईलैंड इसमें भाग लेते हैं। वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है सोलह से पंद्रह सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को अंडमान सागर में तीसरा संस्करण है। इक्वेरियन भारत मालदीव के बीच सैन्य सैन्य समुद्री अभ्यास है सोलह से उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच कड़धू द्वीप मालदीव में हुआ है। ग्यारहवां संस्करण है। कौन सा? ग्यारहवां संस्करण है। तो इन अभ्यासों को जरूर याद रखिएगा। अब यहाँ कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी देख लीजिए, वनडे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। रूस द्वारा किस अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? सरमत का। भारत रूस द्वारा निर्मित ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किससे किया गया है? S U thirty M K I विमान I N S Delhi पोत से। भारतीय तटरक्षक बल ने राष्ट्रीय स्तर की प्रदूषण प्रक्रिया अभ्यास नेट पोल रेक्स के किस संस्करण का आयोजन किया है? ये आप देखेंगे आठवें गोवा में। एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? राजस्थान। इजराइल द्वारा किस नाम से नई लेजर मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया है? Iron beam. Hindustan Aeronautics Limited ने चेतक हेलीकॉप्टर पर चरण सेकंड के उड़ान प्रशिक्षण हेतु किस देश की सेना के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? नाइजीरिया। किसके? नाइजीरिया। हाल ही में जापानी खगोलविद द्वारा खोजी गई सबसे दूर स्थित आकाशगंगा का क्या नाम दिया गया? एच डी वन तेरह दशमलव पाँच मिलियन प्रकाश वर्ष दूर है। भारत की पहली made in India Dornier aircraft flight में प्रयुक्त विमान डी जीरो दो सौ अट्ठाईस से उड़ान किन स्थानों के मध्य संचालित होगी? ए डिब्रूगढ़ असम, पासीघाट अरुणाचल प्रदेश, लीलाबारी ए Assam. Neptune antiship cruise missile का देश किस देश से संबंधित है? यूक्रेन। विश्व के सबसे बड़े साइबर अपराध अभ्यास लॉक्ड शील्ड दो हज़ार बाईस की मेजबानी किस देश ने की है? एस्टोनिया ने। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तहत एकीकृत स्वास्थ्य इंटरफेस का अनावरण किसने किया है? ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने। सिंगापुर सिंगापुर एयर शो दो हज़ार बाईस में भारतीय वायुसेना के किस विमान का प्रदर्शन किया गया है? तेजस एम के फर्स्ट का। कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा हेतु डी एन ए वैक्सीन लगाने वाला भारत का विश्व का पहला देश कौन सा बना है? ये भारत है, इंडिया है।
किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा एक विशेष जासूसी उपग्रह एन आर ओ एल सतासी का अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है? स्पेस एक्स द्वारा। Gas authority of India limited GAIL द्वारा प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के सम्मिश्रण की भारत की पहली परियोजना कहाँ से शुरू की गई? इंदौर में। हाल ही में खगोलविदों द्वारा पता लगाए गए पृथ्वी के दूसरे ट्रोजन क्षुद्र ग्रह का नाम क्या है? बीस बीस दो हज़ार बीस, एक तरह से आप कहिए एक्स एल फाइव। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास की किस महिला वैज्ञानिक को हरित प्रौद्योगिकी विधि के जरिए एक प्रमुख रसायन को विकसित करने के लिए पेटेंट प्रदान किया गया है? डॉक्टर ई पुनगुझली को। तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। डॉक्टर ई पुंगुझली द्वारा किस चिकित्सीय रूप से महत्वपूर्ण यौगिक को विकसित किया गया? बेंजो बीथियोफीन को। किस देश ने देश ने पहली ब्रह्मोस मिसाइल निर्यात हेतु ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड के साथ समझौता किया है? फिलीपींस ने। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए पोर्ट ब्लेयर में I N S Utkrosh में तैनात होने वाले विमान का क्या नाम है? A L H A L H M K third. B S F द्वारा ऑपरेशन सर्द हवा किस उद्देश्य से संचालित किया गया है? पाकिस्तानी सेना पाकिस्तानी सीमा पर चौकसी बढ़ाने के लिए। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी है, उन्नीस सौ सैंतालीस तक आप सभी जानते हैं कि हमारा हिस्सा था। उन्नीस सौ सैंतालीस में अजय अलग हो गया था और उसकी हरकतें आप सभी जानते हैं। चर्चा में रहा तेली नीलापुरम अंतर्राष्ट्रीय पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश में। सोलहवें भारतीय डिजिटल शिखर सम्मेलन को किसने के द्वारा आयोजित किया गया? Internet and mobile association of India के द्वारा। इस शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? Super charging startups. देश भर के दृष्टिबाधित छात्र अब किस उन्नति तकनीक के से विकसित ब्रेल ब्रेल मानचित्रों का उपयोग कर सकेंगे? डिजिटल वो डिजिटल एम्बॉसिंग तकनीक के द्वारा। यह नव नवनिवासी प्रौद्योगिकी की पहली बार किसने डिजाइन और कार्यान्वित की थी? N N A T M O ने। N T M O A N A T M O का पूर्ण रूप है National Atlas and Thematic Mapping Organisation. किस मंदिर को संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन की विश्व धरोहर स्थल की सूची के लिए नामांकित किया गया? होयसल मंदिर को। यह मंदिर कहाँ है? कर्नाटक में आपको देखने को मिलेगा। हाल ही में किस राज्य में पहले ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव कार्यक्रम को शुरुआत की गई है? कर्नाटक में। कहाँ? कर्नाटक में। और हाल ही में किस राज्य में पहले ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव कार्यक्रम को शुरुआत की गई है? एक कर्नाटक में। अंतर्राष्ट्रीय टीम ने रेन फ्रॉग मेढक की किस प्रजाति की खोज की है? Greta Thunberg। इस प्रजाति का वैज्ञानिक नाम प्रेस्टिमांटिस ग्रेटा थनबर्ग है और इस प्रजाति का नाम पर्यावरण कार्यकर्ती ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है, जो किस देश से संबंधित है? स्वीडन से। भारत में पहला राज्य स्तरीय पक्षी पक्षी एटलस किस राज्य में बनाया गया है? एक केरल में। नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय कौन है? जानवी डांगेती। वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के छठे संस्करण का विषय क्या है? Global meets local. देश का पहला ड्रोन मेला कहाँ आयोजित हुआ है? ग्वालियर, मध्य प्रदेश में।
ग्वालियर मध्य प्रदेश का एक जिला है ना ग्वालियर। केंद्र सरकार द्वारा किस स्थान पर छह परमाणु ऊर्जा रिएक्टर स्थापित करने की सैद्धांतिक मंजूरी दी गई है? जैतापुर महाराष्ट्र में। इन रिएक्टरों को किस देश की तकनीक की सहयोग से स्थापित किया जाएगा? फ्रांस। इस प्रकार जैतापुर भारत का सबसे बड़ा नाभिकीय ऊर्जा उत्पादक स्थल बन जाएगा, जिसकी कुल क्षमता होगी नौ हज़ार नौ सौ मेगावाट। एबीयू रोबोकॉन क्या है? एक अंतर्राष्ट्रीय रोबोट प्रतियोगिता। एबीयू रोबोकॉन दो हज़ार बाईस का आयोजन कब? अगस्त दो हज़ार बाईस में। कहाँ होगा? नई दिल्ली में। एबीयू रोबोकॉन दो हज़ार बाईस की थीम क्या है? लगोरी। एबीयू रोबोकॉन दो हज़ार बाईस का आयोजक एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का पहला गैर गृहीय रक्षा परीक्षण मिशन डार्ट है। डार्ट का पूरा नाम double asteroid redirection test. Bharat का पहला एक स्वास्थ्य सहायता संघ लॉन्च किया गया है जैव प्रौद्योगिकी विभाग डी बी टी ने। तो चलिए, ये क्या रहता है आपका विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी हो गया। और मुझे लगता है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में जो भी घटनाएं घटी काफ़ी इतना पढ़ लीजिएगा, वैज्ञानिक परिदृश्य भी कवर हो जाता है। आगे हम लोग संक्षिप्तियाँ देखेंगे, उसमें कुछ चर्चित व्यक्ति, चर्चित स्थल, पुरस्कार, इस तरह के तमाम तमाम आंकड़े रहेंगे, उन पर भी हम लोग विस्तार से ही बात करेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, कोई सवाल हो आपके तो आप पूछ सकते हैं, सुझाव हो तो सुझाव भी दे सकते हैं आप लोग। ठीक है, हम लोग मिलते हैं।